Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 6th of January 2023. तो गाइस आज है तारीख 6 January 2023 और है फ्राइडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट न्यूज़पेपर को, कंप्लीट न्यूज़पेपर को एनालाइज करेंगे। बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का PDF चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, then उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का PDF मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का PDF मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है मैक्सिको को, काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है तो इसको अच्छे से मैप में देखना। Then उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2009 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, अनेकांतवाद जो बेसिकली है ये एक कोर थ्योरी और फिलोसॉफी है, कौन से रिलीजन की ये आपको बताना है। Option A Buddhism, option B Jainism, option C Sikhism या फिर ऑप्शन डी वैष्णविज्म। तो इसका सही आंसर आप सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूं। बाय the way इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहां से भी चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहां पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। तो थंबनेल में मेंशन किया गया है कि देखो ऐसा पहली बार हुआ है कि जो वैज्ञानिक हैं, जो हमारे साइंटिस्ट हैं, इनको एक ऐसा जीव मिला है जो कि वायरसेस को खाता है, वायरसेस को खाकर अपने शरीर को बड़ा करता रहता है। तो वो जो जीव है उसका नाम है वेरोवोर। काफ़ी न्यूज़ में आपने सुना भी होगा, नहीं सुना है तो मैं आपको दिखाता हूँ काफ़ी सारे न्यूज़ आर्टिकल्स को। यहाँ पर आप लोग देख पाओगे इसका नाम है वेरोवोर और यहाँ पे काफ़ी सारे न्यूज़ आर्टिकल जो है इसको लेकर पब्लिश हो रहे हैं। न केवल इंडिया के अंदर, इंटरनेशनल लेवल पर इसके बारे में चर्चा की जा रही है। तो आप कहोगे कि केवल तीन ही आर्टिकल तो हैं, ऐसा नहीं है। जब आप इसके बारे में सर्च करोगे तो ढेर सारे आर्टिकल्स आपको देखने को मिलेंगे, पिछले दो दिनों से लगातार पब्लिश हो रहे हैं। What is virovore, an organism that eats virus discovered. इस प्रकार से ढेर सारे आर्टिकल्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। मैंने जैसा बोला इंटरनेशनल लेवल पर, यानी यूरो न्यूज़ ने भी यहाँ पर इसको कवर किया हुआ है। तो समझते हैं वेरोवोर क्या है, इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जामिनेशन के लिए, तो ध्यान से सुनना जो भी मैं आपको बता रहा हूँ। देखो पिछले कुछ समय से पूरी दुनिया भर के अंदर में अलग अलग जो वायरस है वो आते रहे और अलग अलग वायरस से पूरी दुनिया भर पिछले कुछ समय पर बहुत ज़्यादा परेशान हुई है। सबको यहाँ पे वायरस के बारे में तो एग्जैक्टली पता चल ही चुका है, है ना। अब उसी दौरान यहाँ पर पहली बार ऐसा हुआ कि एक जीव मिला है जो कि वायरस को खाता है, खा खा कर अपने शरीर को बड़ा करता है और हमारे लिए ये बहुत ज़्यादा कारगर साबित हो सकता है, ऐसा यहाँ पर रिसर्चर्स का कहना है। ये पॉसिबल है कि बड़े से बड़े वायरस को भी निगल सकता है।
अब ये जो विरावोर है ये मिलता कहाँ पर है? विरावोर साफ पानी में पाया जाता है, ध्यान रखना, ठीक है ना। अब साइंटिस्ट का कहना यह है कि देखो ये बिल्कुल पॉसिबल है कि आने वाले समय में इस वायरस का इस्तेमाल नुकसान पहुंचाने वाले जो वायरस होते हैं ना उनको ख़त्म करने के लिए यूज़ किया जा सकता है। मैंने वायरस बोल दिया क्या, इस जीव का इस्तेमाल, क्योंकि इसको एक जीव माना जा रहा है, एक जीव की तरह माना जा रहा है, तो इस जीव का इस्तेमाल हम कर सकते हैं अलग अलग खतरनाक वायरस को ख़त्म करने के लिए। इस जीव को प्लैंकटन भी कहा जाता है, जिसे साफ़ पानी में पाया जाता है, यानी कि साफ़ पानी में हम लोग को ये मिलता है, ठीक है। और बोला यह गया ये केवल और केवल वायरस को खाता है, केवल वायरस को खाकर अपना पेट भरता है, क्योंकि ऐसे पहले भी आपको कई जीव देखने को मिलेंगे जो कि वायरस को खाते हैं, लेकिन यहाँ पे केवल ज़रूरत पड़ने पर। लेकिन ये जो जीव है ये ऐसा है जो कि केवल और केवल वायरस को खाकर ही अपना पेट भरता है। ये एक स्पेशल चीज़ है इसके बारे में, इसी वजह से ये न्यूज़ में है। फिर उसके बाद में साइंटिस्ट ने इसके बारे में एक और चीज़ बताई है, इसको विरोवोर नाम दिया है। विरोवोर नाम बेसिकली इसलिए भी दिया क्योंकि इसकी एक सूंड देखने को मिलती है, उसी सूंड से यहाँ पर ये वायरस को पकड़ता है, ये बात यहाँ पर बताई जा रही है। एक बात और ध्यान रखना, जो जीव केवल वायरस खाते हैं ना उनको हम लोग हाल्टेरिया बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हाल्टेरिया। ये मैंने यहाँ पर लिख दिया है, हाल्टेरिया भी यहाँ पर इनको बोला जाता है। और और ये पानी के अंदर में अपने बाल जैसे जो पतला सा सूंड है ना वो लहराता हुआ यूज़ करता है और उसी सूंड का इस्तेमाल कर कर जो वायरस होता है उसको पकड़ कर खाता है। और लैब में यहाँ पर इस जीव की टेस्टिंग भी की गई है। जीव ने क्या करके दिखाया, लैब के अंदर में जो क्लोरो वायरस है उसको खा कर दिखाया है, ठीक है ना। तो ये जो है एक नई स्टडी यहाँ पर पता चलती है इस हाल्टेरिया के बारे में, यहाँ पे ध्यान रखना। तो एक बात और ध्यान रखना है, हाल्टेरिया, हाल्टेरिया क्या होता है? ऐसे जीव जो कि यहाँ पर वायरस को खाते हैं। और अभी जो ये नया इस प्रकार का जीव जो मिला है इसका नाम क्या है बेसिकली? इसका नाम है विरोवोर। ये भी यहाँ पे ध्यान में रखना है। आपसे डायरेक्टली प्रश्न बन सकता है कि विरोवोर रिसेंटली न्यूज़ में था, ये क्या है? तो बताना है कि आपको यहाँ पर इस प्रकार का ऑर्गेनिज्म है जो कि यहाँ पर वायरस को खाता है और जाकर अपने बॉडी को ग्रो करता है, ठीक है। बात क्लियर हो गई। अब आप सोच रहे होंगे सर आपने जो भी बातें बताई हैं हम इसको लिखे कैसे, आपने तो ऐसे ही बता दिया। देखो यहाँ पर पूरा मैं कंटेंट लेकर आया हूँ, यहीं से मैंने आपको ये सारी की सारी बातें बताई हैं, ठीक है ना। विरोवोर के बारे में ये न्यूज़ में क्यों है मैंने आपको समझा दिया है, है ना। विरोवोर क्या है ये आपने समझ लिया है और कैसे काम करता है ये भी आपने समझ लिया है। ये बेसिकली हाल्टेरिया की ही एक प्रजाति है, ये भी मैंने आप लोगों को अभी थोड़ी देर पहले बताया है, ठीक है। एक बात और ध्यान रखना, ये किससे बने हुए होते हैं? यहाँ पे जो न्यूक्लिक एसिड्स होते हैं नाइट्रोजन और फास्फोरस, इनसे बने हुए होते हैं। इनका काम है जो भी यहाँ पर वायरस होता है उनको खाना और अपने शरीर को ग्रो करना, ठीक है। बाकी मैंने क्या टेस्टिंग की गई थी क्लोरोवायरस के ऊपर वो भी यहाँ पर मेंशन कर रखा है। तो ये कंटेंट आपको PDF के अंदर दे दूंगा, वहाँ से आप अपने पास में स्टोर करके रखना, प्रश्न बनने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं, ठीक है। आगे आते हैं।
Now next important news article, इसको आप लोग जीएस पेपर नंबर थ्री एनवायरनमेंट से भी लिंक कर पाओगे। आपने गर्मियों के अंदर हीट वेव के बारे में सुना था, मैंने आपको हीट वेव के बारे में पढ़ाया था, आपने मेंस आंसर राइटिंग भी लगभग दो बार कर रखी है, है ना। पता होगा कि भाई ये जो टेम्परेचर है ये इतनी लिमिट है, इससे ज़्यादा पहुंच जाएगा तो वो हीट वेव की कैटेगरी में आएगा, यानी गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है। उसी प्रकार का होता है एक कोल्ड वेव, यानी जब सर्दी ज़्यादा पड़ रही होती है तो कोल्ड वेव देखने को मिला है दिल्ली के अंदर में। लगभग कल जो है थ्री डिग्री सेल्सियस के आसपास जो टेम्परेचर है, तीन डिग्री सेल्सियस के आसपास टेम्परेचर दिल्ली के अंदर पहुंच गया है। तो बेसिकली यहाँ पर जो कोल्ड वेव्स हैं वो यहाँ पे नज़र आई हैं, ऐसा यहाँ पर बताया जा रहा है। तो कोल्ड वेव्स होती क्या है ये आपको पता होना चाहिए। ये इसलिए यहाँ पर कोल्ड वेव बोला जा रहा है क्योंकि इससे पहले यानी कि कल मैंने आपको क्या बताया था, कल मैंने एक आर्टिकल बताया था जहाँ पर मेंशन था कि दिल्ली के अंदर चार डिग्री सेल्सियस है, आज तीन डिग्री सेल्सियस है। लगातार दो दिन तक अगर इस प्रकार से टेम्परेचर चलता रहता है ना, तो इसको हम लोग कोल्ड वेव की कैटेगरी में रखते हैं। कोल्ड वेव किसी एरिया में कोल्ड वेव को डिक्लेयर करने के कुछ कंडीशंस होती है, वो कंडीशंस आपको पता होनी चाहिए। एग्जामिनेशन में केवल और केवल वो चीज़ आपको हेल्प करेगी। ये नहीं पूछा जाएगा कि हाँ कोल्ड वेव में कितना डिग्री सेल्सियस पहुंच गया या क्या हो गया, ये कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। बस यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट न्यूज़ में आया है, इस कॉन्सेप्ट का बैकग्राउंड डेटा आपको पता होना चाहिए कि हाँ सर कोल्ड वेव ये होता है, इसको कौन यहाँ पर जारी करता है, क्या कंडीशंस होती हैं, ये पता होना चाहिए। देखो कोल्ड वेव यहाँ पर क्या होता है, जब अचानक से 24 घंटों के अंदर अंदर जो टेम्परेचर है वो तेज़ी से गिर जाए, वो बेसिकली कोल्ड वेव की कंडीशंस कहलाती हैं। तो कहोगे सर कोई लिमिट वगैरह है क्या? हाँ बिल्कुल लिमिट है। देखो ये जो कोल्ड वेव है ना, इसको हम तब डिक्लेयर करते हैं जो मिनिमम टेम्परेचर है वो 10 डिग्री सेल्सियस से कम हो जाता है। और अभी दिल्ली के अंदर तीन डिग्री सेल्सियस है, इससे पहले यानी कल के दिन कितना था, चार डिग्री सेल्सियस था। तो जब 10 डिग्री सेल्सियस से टेम्परेचर कम हो जाता है ना, तब यहाँ पर हम लोग कोल्ड वेव बोलते हैं। लेकिन ऐसे नहीं, ये 10 डिग्री सेल्सियस से कम टेम्परेचर रहना चाहिए लगातार दो दिन तक। कितने दिन तक? लगातार दो दिन तक अगर है इतना टेम्परेचर तो बेसिकली यहाँ पर इसको कोल्ड वेव डिक्लेयर किया जाएगा। ठीक है, अगर ये केवल एक ही दिन के लिए था, बाकी दूसरे दिन टेम्परेचर थोड़ा सा बढ़ गया तो वो कोल्ड वेव नहीं कहलाएगा। लगातार यहाँ पर दो दिन के लिए इतना टेम्परेचर होना चाहिए। बात क्लियर हो गई है। ठीक है, और यहाँ पे कोल्ड वेव जो है ना, हमारे कोस्टल स्टेशंस पे भी होते हैं, यानी कि जो समुद्र के किनारे जो राज्य स्थित हैं आपको देखने को मिलेंगे, वहाँ के लिए भी कुछ कंडीशंस रखी जाती हैं। वहाँ पर जो मिनिमम टेम्परेचर है वो 10 डिग्री अगर सेल्सियस पहुँचेगा, जो कि बहुत मुश्किल से ही पहुँच पाता है, तब वहाँ पे कोल्ड वेव डिक्लेयर किया जाता है। लेकिन जो नॉर्मल प्लेन एरियाज़ होते हैं, प्लेन एरियाज़ जैसे कि दिल्ली वगैरह की मैं बात कर रहा हूँ, तो वहाँ पर बेसिकली मिनिमम टेम्परेचर अगर दस डिग्री सेल्सियस से कम जाता है या फोर पॉइंट फाइव डिग्री सेल्सियस तक जाता है, इससे कम जाता है, दो दिन तक अगर ये टेम्परेचर रहता है तो वो कोल्ड वेव के अंदर में डिक्लेयर किया जाएगा। ठीक है, क्लियर हो गई बात। चलो आगे आते हैं। अब इंडिया के अंदर में कोल्ड वेव जोन्स कहाँ कहाँ पर देखने को मिलते हैं, मतलब हर साल कहाँ कहाँ पर कोल्ड वेव्स ज़्यादातर आती हुई नजर आती हैं। तो ज़्यादातर पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल, ओडिशा और साथ ही साथ में तेलंगाना। ये पूरा का पूरा हमारा cold war sorry cold wave zone कहलाता है। ठीक है, बात क्लियर हो गई। इनफैक्ट यहाँ पे आर्टिकल्स के अंदर बहुत सारे आर्टिकल्स में आप देखोगे बोला यह जा रहा है कि साल 2019 में दिल्ली के साथ साथ जो इसके आसपास के एरियाज थे यहाँ पर सबसे ज़्यादा बिकट करके ठंड पड़ी थी, ये यहाँ पर बताया जा रहा है। बाकी अगर मैं एक एग्जाम्पल दूँ, एक एग्जाम्पल के तौर पर आप और बेहतर तरीके से समझ सकोगे। देखो यहाँ पर 2020 का एग्जाम्पल दिया जा रहा है। साल 2020 में 3 नवंबर की तारीख को क्या होता है कि दिल्ली के अंदर जो मिनिमम टेम्परेचर है वो 10 डिग्री सेल्सियस से कम हो जाता है, यानी कि 5 डिग्री सेल्सियस के आसपास पहुंच जाता है। और ये टेम्परेचर अगले दिन भी इतना ही होता है। तो जब दो दिन तक ऐसे ही रहेगा ना, तो यहाँ पे जो हमारा इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है वो इसको कोल्ड वेव डिक्लेयर कर देगा। ध्यान रखना, बस दो दिन तक यहाँ पर ये लगातार होना चाहिए। अगर एक ही दिन है, सिंगल डे है, तो यहाँ पर इसको कोल्ड वेव नहीं बोला जाएगा। अगर दो कंसेक्यूटिव डे तक यहाँ पर लगातार इतना टेम्परेचर कम है तो ये बेसिकली कोल्ड वेव की कैटेगरी में आएगा। बात क्लियर हो गई। तो उसको कौन डिक्लेयर करता है? IMD, that is Indian meteorological department. एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट आ गया है, आईएमडी के बारे में जान लो क्योंकि इंपॉर्टेंट बॉडीज़ को लेकर आपसे सवाल बन जाते हैं। आईएमडी को एस्टेब्लिश किया गया था 1875 में। ऐसा सवाल अभी तक कहीं नहीं पूछा गया है कि इसको कितने कौन से ईयर में एस्टेब्लिश किया गया था। सवाल ज़्यादातर जो पूछे गए प्रीवियस ईयर के अंदर वो ये हैं कि इस बॉडी को कौन से मिनिस्ट्री के अंदर में रखा गया है। तो जैसे यहाँ पर आईएमडी को रखा गया है ministry of earth science of the government of India. ध्यान रखना, जो हमारा भारत का मौसम विभाग है वो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंडर में आता है। ठीक है, बात क्लियर हो गई। इतनी चीज़ यहाँ पे ध्यान में रखनी है। इसका काम क्या है? इसका काम है वेदर की फोरकास्टिंग करना, यानी कि कल कैसा मौसम रहने वाला है। आपको यहाँ पर एक अंदाज़ा मिलता रहता है कि भाई इस बार इतनी बारिश होने वाली है, इस बार यहाँ पर ये बेसिकली यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो साइक्लोन है वो आने वाला है। वो सारा काम यहाँ पर कौन करता है? आईएमडी करता है। ये आपको एक फोरकास्टिंग करके एक भविष्यवाणी कर कर देता है कि हाँ टेम्परेचर या फिर जो वेदर है वो इस प्रकार से रहेगा। ठीक है, बात क्लियर हो गई। चलो नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। नाउ अगला आर्टिकल बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको बहुत ध्यान से सुनना है। अगेन यहाँ पर इसको आप लोग जीएस पेपर नंबर थ्री एनवायरनमेंट से लिंक कर पाओगे, एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से रेलिवेंट है। तो बात की जा रही है एशियन एलिफेंट के बारे में। आपने एलिफेंट के बारे में पढ़ा है, अफ्रीकन एलिफेंट, एशियन एलिफेंट, इनके बारे में पढ़ा होगा, मैंने कई बार पढ़ा रखा है। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, UPSC कई सारे प्रश्न यहाँ से पूछता रहता है। तो बात करते हैं एशियन एलिफेंट की। तो हुआ क्या है, जो नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व आपको देखने को मिलेगा। अच्छा, आप लोगों से यहाँ पे प्रश्न पूछा जाता है कि चलो ये नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ पर है, कौन से राज्य के अंदर है, ज़रा इसका आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में दो, हमने कई बार इसको कवर कर रखा है। तो ये जो एशियन एलिफेंट है, क्या होता है ना, यहाँ पर बहुत ज़्यादा मात्रा में देखने को मिलेगा, लेकिन पिछले कुछ समय में जो इसका हैबिटेट है जहाँ पर ये रहते हैं वो जगह लगातार ख़त्म होती चली जा रही है, क्योंकि कुछ एरियाज़ को एग्रीकल्चर के पर्पज़ से इस्तेमाल कर लिया गया या अलग-अलग पर्पज़ से वो एरियाज़ को इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पर एलिफेंट्स की जो पॉपुलेशन है वो इतनी बढ़ नहीं पा रही है, है ना। इनका जो हैबिटेट है वो यहाँ पे लगातार ख़त्म होता हुआ जा रहा है, ह्यूमन सेटलमेंट्स बढ़ चुके हैं, लोग वहाँ पर जाकर रहने लगे हैं, इस चक्कर में भी यहाँ पर इनका जो रहने वाला एरिया है वो कम हो गया है। तो वो बात यहाँ पे बताई जा रही है कि Asian elephant has lost most of its optimal habitat in Nilgiri reserve. तो ज़्यादातर जहाँ पर इनको रहना पसंद था वो एरियाज़ आज के समय पर काफ़ी कम हो चुके हैं, ये बात यहाँ पे बताई गई। फिर कुछ छोटा सा एरिया के अंदर आज के समय पर ये हाथी वहाँ पर रह रहे हैं, और फिर उस जिस एरिया में ये रह रहे हैं ना उसके आसपास फेंसिंग कर दी गई है, यानी कि बॉर्डर्स बना दिए गए हैं, तार वगैरह खींच दिए गए हैं ताकि ये इस एरिया से बाहर ना निकले।
और होता क्या है कि जब ये इस एरिया से बाहर नहीं निकलेंगे तो इनका जो जीन है ना वो आगे ग्रो नहीं करेगा। ये अपने आप में यहाँ पर थोड़ी थोड़ी बहुत पॉपुलेशन की ग्रोथ कर पाएंगे और उसके बाद यहाँ पर इनका जो पॉपुलेशन है वो डिक्लाइन होना स्टार्ट हो जाएगा और फिर एक समय बाद एक टेंशन बनी रहेगी कहीं ये हाथी एक्सटिंक्ट ना हो जाएँ, ख़त्म ना हो जाएँ। तो वो प्रॉब्लम्स भी यहाँ पर नज़र आ रही है। जो बात मैंने आपको बताई है वो चीज़ यहाँ पर आपको लिखित में देखने को मिलेगी, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे बताया गया पिछले कुछ हज़ारों साल में आप देखोगे ना तो ये जो एलिफेंट्स हैं ये पहले बहुत लंबे लंबे एरियाज़ को ट्रैवल कर लिया करते थे, बहुत लंबे लंबे एरियाज़ में घूमा करते थे। बट अब यहाँ पर जो एंथ्रोपोजेनिक प्रेशर पड़ रहा है, एंथ्रोपोजेनिक प्रेशर का मतलब है जो ह्यूमन एक्टिविटीज़, मानव की जो हरकत है, उसका ह्यूमन सेटलमेंट, एग्रीकल्चर पर्पज़ के लिए लैंड का इस्तेमाल करना, तो ये जो एक्टिविटीज़ बढ़ चुकी हैं इसके चक्कर में यहाँ पर अब जानवरों को परेशानी होना भी ज़्यादा बढ़ चुकी हैं। तो वो बात यहाँ पर इस पर्टिकुलर आर्टिकल के अंदर बताई गई है। तो ये तो हो गया आपका करंट इशू कि एग्जैक्टली क्या क्या चीज़ें हैं। एक बात ध्यान रखना, नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व भी चर्चा में, तो मैंने आपसे खुद से सवाल पूछा है कि आपको ये बताना है कि नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व कौन से स्टेट के अंदर में है, ठीक है। दूसरा पॉइंट जो इस आर्टिकल में बचता है पढ़ने के लिए, यानी एग्जाम में जहाँ से प्रश्न बन सकता है, वो बचता है एशियन एलिफेंट। एशियन एलिफेंट क्या है, कहाँ पर पाया जाता है, कितनी संख्या है, ये बातें यहाँ पर हम लोग जानेंगे। कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य हैं, ये आपने ध्यान में रखने हैं। आओ समझते हैं। तो अगर हम लोग बात करेंगे एलिफेंट्स की, तो देखो एलिफेंट्स को कई सारे कल्चर के अंदर बहुत ज़्यादा पवित्र माना जाता है। एलिफेंट जो है ना, ये हमारी बायोडाइवर्सिटी को एक प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करवाता है। ये एक बहुत ज़्यादा आप कह सकते हो इंटेलिजेंट प्रजाति के अंदर में आता है। हमारे पूरे दुनिया भर में एक ऐसा ये एनिमल है जो कि पृथ्वी पर पाया जाता है, जिसका दिमाग का साइज़ जो है ना वो सबसे बड़ा होता है, ठीक है ना। बिगेस्ट ब्रेन के साथ में यहाँ पर एनिमल जो है वो पृथ्वी के ऊपर देखने को मिलेगा। इसके पॉपुलेशन की बात करेंगे तो एलिफेंट की जो पॉपुलेशन है पिछले 75 सालों के अंदर तेज़ी से गिर गई है। और पता है ये नहीं कि थोड़ी बहुत गिरी है, 50% तक पॉपुलेशन यानी आधी पॉपुलेशन घट चुकी है 75% के पिछले 75 सालों के अंदर में। जो करंट पॉपुलेशन है यानी आज के समय पर जो इनकी संख्याएं देखने को मिलेंगी वो लगभग 50,000 से लेकर 60,000 के आसपास एशियन एलिफेंट्स पाए जाते हैं दुनिया भर के अंदर में। इसमें से जो 60% से भी ज़्यादा एलिफेंट्स हैं वो केवल यहाँ पर इंडिया के अंदर देखने को मिलेंगे, यानी 50,000 से 60,000 जो एशियन एलिफेंट्स हैं, एशियन एलिफेंट्स की बात कर रहा हूँ मैं, ये एशियन एलिफेंट्स दुनिया भर में पाए जाते हैं। इसमें से 60% से ज़्यादा केवल और केवल भारत में देखने को मिलते हैं। कहाँ कहाँ पर देखने को मिलता है अभी मैं आपको समझाऊंगा, लेकिन उससे पहले अब जो हम एलिफेंट्स के बारे में पढ़ेंगे ये थोड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये आपने ध्यान में रखना है कि इनका IUCN स्टेटस क्या है, ठीक है ना। आपसे एग्जामिनेशन में यही पूछा जाता है। जब हम बात करते हैं एलिफेंट्स की तो दो प्रकार के मेजरली एलिफेंट्स देखने को मिलते हैं। एक तो होता है एशियन एलिफेंट जो कि एशिया में पाया जाता है, और दूसरा होता है अफ्रीकन एलिफेंट्स। अफ्रीकन एलिफेंट्स की भी अपनी खुद की प्रजातियां होती हैं, जैसे अफ्रीकन फॉरेस्ट एलिफेंट हो गया, अफ्रीकन सवाना एलिफेंट हो गया, ऐसी एशियन एलिफेंट होता है। तो ये तीन एलिफेंट्स हमेशा न्यूज़ में बने रहते हैं और यहीं से सवाल ज़्यादातर बनते हैं।
तो यहाँ पे इनका आईयूसीएन स्टेटस ध्यान रखना। एशियन एलिफेंट जो कि पूरे एशिया में पाया जाता है, यही एलिफेंट सबसे ज़्यादा भारत में भी पाया जाता है। तो इसका आईयूसीएन स्टेटस है एंडेंजर्ड। ये एंडेंजर्ड कैटेगरी में, मतलब कि इसकी संख्याएं लगातार काफ़ी ज़्यादा खतरे में है। उसी प्रकार से जो अफ्रीकन सवाना एलिफेंट है, ये बेसिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में ये भी है। और अफ्रीकन फॉरेस्ट एलिफेंट बहुत ज़्यादा खतरनाक स्टेज में है, ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में है, यानी कि इसकी पॉपुलेशन और ज़्यादा घटती हुई जा रही है। इसकी संख्या यहाँ पर इतनी कम हो चुकी है कि इसको क्रिटिकली एंडेंजर्ड में डाला है। कुछ और संख्याएं कम होंगी ना तो ये जल्दी प्रजाति विलुप्त हो जाएगी। तो ये तीनों यहाँ पर इनका आईयूसीएन स्टेटस आपको ध्यान में रखना है। और तीनों ही एलिफेंट्स को वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में शेड्यूल वन में रखा गया है, यानी कि इन तीनों का ही जो व्यापार वगैरह है ना, इंटरनेशनल ट्रेड वगैरह, वो आप ऐसा नहीं कर सकते हो। प्लस यहाँ पर मेजर फोकस है इनके प्रोटेक्शन के ऊपर, कोई इनकी जो हंटिंग वगैरह करेगा तो उसके ऊपर पेनल्टी वगैरह चार्ज की जाती है। ठीक है, बात क्लियर हो गई। आगे आते हैं। अब एलिफेंट से संबंधित पिछले कुछ समय में बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिली हैं। प्रॉब्लम्स क्या हैं? इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा एशियन वाले एलिफेंट्स पाए जाते हैं, करेक्ट बात है। कितने लगभग, अगर हम 2017 का सेंसस देखें, इनकी जो गणना की गई थी, इनकी जो गिनती की गई थी 2017 में, उसके हिसाब से लगभग 29,964 के आसपास एशियन एलिफेंट्स भारत के अंदर थे। ठीक है ना, ये बात यहाँ पर बताई गई। लेकिन यहाँ पे आप देखोगे प्रॉब्लम यह है कि एलिफेंट्स के साथ में हम लोग ह्यूमन एलिफेंट कॉन्फ्लिक्ट ज़्यादातर देखने देख पा रहे हैं, यानी कि जो इंसान और जो जानवर का संघर्ष है ना, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। इस कॉन्फ्लिक्ट के अंदर में यहाँ पर क्या हो रहा है कि जैसे कि मान लो जो एलिफेंट है, अब जैसे पहली बात हो यही करा है कि हमारी जो ह्यूमन एक्टिविटीज़ है वो काफ़ी बढ़ चुकी हैं। अब जैसे आपने देखा कि इन एलिफेंट्स का जो बहुत सारा एरिया है ना, वो हम लोग अलग अलग यूज़ के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। अब ये एलिफेंट्स कहाँ जाएंगे, ये सब फिर बाहर निकलने लगते हैं, है ना, किसी के खेत में घुस गए या कहीं पर घुस गए। तो इससे यहाँ पर क्या होता है कि वो जो मानव है, ह्यूमंस है, उसके इंटरेक्शन में आते हैं और उनके साथ में काफ़ी बार संघर्ष करना पड़ता है, यानी लड़ाइयाँ हो जाती हैं और उसमें कई बार एलिफेंट्स मारा जाता है और कई बार यहाँ पर ह्यूमन बींग्स को भी यहाँ पर वो एलिफेंट मार देता है। दोनों ही केसेस यहाँ पर निकल कर आते हैं। ठीक है ना। यहाँ पर आप देखोगे हर साल लगभग 500 से ज़्यादा जो ह्यूमंस है, जो मानव हैं, वो मारे जाते हैं एलिफेंट्स के माध्यम से, यानी एलिफेंट्स यहाँ पर उनको मार देते हैं। और कई सारी जो फसलें हैं वो डैमेज होती हैं, मतलब मिलियंस ऑफ रुपीज़ का यहाँ पर डैमेज होता है हर साल। लेकिन इसके रिटेलिएशन में कई सारे एलिफेंट्स भी मारे जाते हैं, ये बताया गया। ठीक है ना, ये बात क्लियर हो गई। बाकी एलिफेंट्स को बचाने के लिए, इनके प्रोटेक्शन के लिए हम लोगों ने कई सारे इनिशिएटिव्स को स्टार्ट किया है। जैसे कि आप देखोगे प्रोजेक्ट एलिफेंट को लॉन्च किया था 1991 से लेकर 1992 में, ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। ठीक है ना। फिर उसके बाद में आप देख पाओगे इसी प्रकार से हम लोगों ने और भी प्रोजेक्ट्स चलाए हैं, जैसे कि एलिफेंट रिजर्व, एलिफेंट रिजर्व्स को यहाँ पे बनाना स्टार्ट किया। देन उसके बाद में यहाँ पे आप कह सकते हो कि हमने माइक प्रोग्राम को स्टार्ट किया। माइक प्रोग्राम ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है, सवाल बनने के चांसेस हैं, काफ़ी न्यूज़ में है।
माइक की फुल फॉर्म है monitoring of illegal killing of elephants programme. MIKE programme का मकसद है कि जो भी इलीगल तरीके से हाथियों को मारा जा रहा है इसके ऊपर निगरानी रखना और इस चीज़ को रोकना। तो ये अलग अलग इनिशिएटिव स्टार्ट किए हैं भारत सरकार ने ताकि एलिफेंट्स को बचाया जा सके। ये इनिशिएटिव आपसे मेंस में पूछे जाते हैं, इस वजह से मैंने इसको इंक्लूड कर दिया। यानी कि हर एक आर्टिकल को हम प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से हिट तो कर ही रहे हैं, साथ ही साथ में मेंस के हिट पॉइंट ऑफ व्यू से भी हिट कर रहे हैं। लेकिन अभी यहाँ पर कुछ और फैक्चुअल डेटा बाकी है, उसको कवर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वो क्या है समझते हैं। वो डेटा यहाँ पर ये है। एशियन एलिफेंट्स के बारे में आप पढ़ ही चुके हो। इंडिया के अंदर ये एशियन एलिफेंट्स पाए जाते हैं। एशियन एलिफेंट्स की भी अपनी खुद की तीन प्रजातियां हैं, इंडियन, सुमत्रन और श्रीलंकन, है ना, जो कि यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। इनकी सबसे ज़्यादा जो संख्या है वो इंडिया के अंदर पाई जाती है। अब एलिफेंट्स के बारे में मैं आपको ये चार पॉइंट्स बता रहा हूँ, इनको ध्यान रखना। देखो, जो एलिफेंट का पूरा ग्रुप होता है ना, इस ग्रुप को कौन लीड कर रहा होता है? मान लो एक जो पूरा झुंड है वो चल रहा है, तो उस झुंड में जो लीडर होगा वो एक फीमेल मेंबर होती है, ठीक है ना। एक लार्जेस्ट फीमेल मेंबर एक हथिनी होती है जो कि यहाँ पर उस पूरे झुंड को बेसिकली यहाँ पर एक राह दिखा रही होती है, ठीक है ना। ये यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है। दूसरा, यहाँ पर जो एलिफेंट्स होते हैं इनका जो लॉन्गेस्ट जेस्टेशनल पीरियड होता है, यानी प्रेगनेंसी का जो पीरियड होता है वो 22 महीने का होता है। 22 महीने की प्रेगनेंसी यहाँ पर एलिफेंट्स के अंदर चलती है। उसके बाद में जो फीमेल्स हैं ये लगभग 14 साल से 45 साल तक, कितना, 14 साल से 45 साल तक यहाँ पर एक छोटे बच्चे एलिफेंट्स को जन्म दे सकती हैं। तो ये बेसिकली यहाँ पर इनका पूरा का पूरा ईयर देखने को मिलेगा। दुनिया भर में इन एशियन एलिफेंट्स की कितनी पॉपुलेशन है, 20,000 से 40,000 के आसपास, और जिसमें से सबसे ज़्यादा जो है वो इंडिया के अंदर पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये बात आपको क्लियर हो गई कि एलिफेंट्स का सबसे लंबा जेस्टेशनल पीरियड होता है, 22 महीने का ये पीरियड होता है। ये आपने यहाँ पे समझ लिया, 22 महीने तक यहाँ पर प्रेगनेंसी चलती है। उसके बाद यहाँ पर आपने ये समझा कि ये जो फीमेल्स हैं लगभग ये 14 से 45 साल तक यहाँ पर किसी दूसरे एलिफेंट को जन्म दे सकती हैं। और ये जो पूरा ग्रुप है इसको एक लार्जेस्ट जो फीमेल मेंबर है, जो फीमेल मेंबर होती है ना, वही यहाँ पर इसको लीड करती है। फीमेल मेंबर यहाँ पर उस पूरे ग्रुप को चलाती है, ठीक है ना, उसका मेन लीडर कहलाती है, ठीक है। बात क्लियर हो गई। बाकी आप देखोगे इस एलिफेंट का जो भी सूंड होता है, जो ट्रंक होती है, उसमें लगभग चालीस हज़ार के आसपास मसल्स पाई जाती हैं। तो आप सोच रहे होंगे कि सर क्या बकवास कर रहे हो, ये चीज़ें कोई पूछने वाली बात है, मतलब ये कोई पूछता है क्या, इतनी बातें ध्यान रखनी पड़ेंगी क्या? तो वो कभी-कभी पूछ लिया जाता है। आगे चलते हैं। और एक बात और ध्यान रखना, एलिफेंट की जो ये 2017 के अंदर जो ये सेंसस हुआ था ना, उस सेंसस के बेसिस पर पता ये चलता है कि भारत में सबसे ज़्यादा एलिफेंट्स कर्नाटका में पाए जाते हैं, ठीक है ना। एशियन एलिफेंट इंडिया में पाए जाते हैं सबसे ज़्यादा, और इनकी जितनी भी संख्याएं हैं इसमें से 25% केवल और केवल कर्नाटका के अंदर है। तो कर्नाटका के अंदर सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन पाई जाती है इन एशियन एलिफेंट्स की, ये भी नोट डाउन कर लेना। आगे आते हैं। आप सोच रहे होंगे कि यार इतना कुछ नहीं पूछा जाता, ये फालतू में हम टाइम वेस्ट कर रहे हैं या सर तुम्हारा टाइम वेस्ट कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। आप यहाँ पर देखो, UPSC ने साल 2020 में एक क्वेश्चन पूछा था, आप 2020 का पेपर उठाकर भी देख सकते हो। 2020 में क्वेश्चन क्या था? With reference to Indian elephants. Indian elephants मतलब एशियन एलिफेंट की बात की जा रही है। तो इंडियन एलिफेंट्स के रेफरेंस में आपको यहाँ पर चार स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना यह है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है।
पता है पहले स्टेटमेंट में क्या बोला जाता है कि जो एलिफेंट का ग्रुप होता है इसकी एक लीडर फीमेल होती है। क्या स्टेटमेंट सही है? आप कहोगे हाँ सही है, अभी हमने पढ़ा था। दूसरा स्टेटमेंट देखते हैं, जो एलिफेंट्स का मैक्सिमम जेस्टेशनल पीरियड होता है यानी कि जो उनका प्रेगनेंसी पीरियड होता है ये 22 महीने तक चल सकता है। कहोगे ये भी सही है, अभी हमने पढ़ा था। दूसरा तीसरा स्टेटमेंट बोलता है कि जो ये एक एलिफेंट है ना, ये बेसिकली यहाँ पर अपनी 40 साल तक यानी 40 साल की उम्र तक यहाँ पर एक दूसरे बच्चे को, दूसरे हाथी के बच्चे मतलब हाथी को जन्म दे सकता है। तो बेसिकली यहाँ पर क्या ये सही है? तो आप कहोगे ये गलत है, आपने बताया था 45 साल तक, जो मैक्सिमम है वो 45 साल तक यहाँ पर वो एक बच्चे को जन्म दे सकती है, है ना। तो बेसिकली जो थर्ड वाला स्टेटमेंट है वो हमारा हो जाता है रॉन्ग। चौथे स्टेटमेंट को भी देख लेते हैं। चौथा स्टेटमेंट बोलता है भारत के अंदर जितने भी राज्य हैं इन सभी राज्यों में से सबसे ज़्यादा जो एलिफेंट की पॉपुलेशन है वो केरला में पाई जाती है। आप कहोगे गलत है, अभी आपने बताया था कर्नाटका में पाई जाती है, है ना। तो यहाँ पर हमारा चौथा स्टेटमेंट भी गलत हो गया। तो यहाँ पर बेसिकली इन चारों स्टेटमेंट्स में से कौन कौन से स्टेटमेंट्स आपको सही देखने को मिलेंगे, पहला वाला और दूसरा वाला। तो अगर हम इसके ऑप्शंस को देखें इस प्रश्न के, तो ऑप्शन के अंदर आपके पास में वन एंड टू ओनली भी है, two and four only, three only या वन थ्री एंड फोर। तो उसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, option number A one and two only. तो 2020 में यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा गया था। इस वजह से मैं हर एक आर्टिकल को इतना ज़्यादा डिटेल में लेकर चलता हूँ। वीडियो भले ही थोड़ा सा लेट आ रहा हो, उसके लिए आप बिल्कुल परेशान ना हुआ करो। देखो थोड़ा सा डिले हो ही जाता है वीडियो के अंदर में, क्योंकि न्यूज़पेपर ही लेट आता है, फिर उसके बाद में कंटेंट को रेडी करना काफ़ी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, है ना, उसमें थोड़ा डिले हो जाता है। लेकिन आपको मैं काफ़ी सारी चीज़ें प्रोवाइड करवाने की कोशिश करता हूँ कि जो एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से रेलिवेंट है। चलो आगे आते हैं। नाउ आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है यार उसको प्रेस कर दो। एक छोटा सा टारगेट होता है फाइव के प्लस लाइक्स का, जिसको आप अचीव करवा सकते हो। साथ ही साथ मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, आपको यहाँ पर ये मेरा प्रोफाइल मिलेगा। यहाँ पर आप मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट कर पाओगे। देखो जो भी आपसे रोजाना क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, मैक्सिको अभी न्यूज़ में है तो आपसे पूछा गया मैप में मैक्सिको को देखना है तो देखना है, फिर आकर नीचे कॉमेंट सेक्शन में उसके बारे में लिखना है। फिर उसके बाद में आपसे प्रीलिम्स का क्वेश्चन पूछा गया, उसका आंसर भी देना। नहीं पता है तो वीडियो के अंत में मैं उसका करेक्ट आंसर बता दूंगा। लेकिन कमेंट्स के अंदर आपको अपना एंगेजमेंट दिखाना है, कमेंट्स के अंदर एक्टिवेट रहना है, ठीक है ना। इससे यहाँ पर पता चलता रहता है कौन कौन यहाँ पर रेगुलरली वीडियोज़ को फॉलो कर रहा है, कौन कौन यहाँ पर लंबे समय से मेरे साथ में कनेक्टेड है। बाकी मॉर्निंग में जो वीडियो अपलोड हो रहा है उसको बिल्कुल मिस मत करना। सुबह पाँच बजे अपलोड हो जा रहा है। आज सुबह पाँच बजे एक रिकॉर्ड तोड़ यहाँ पे हम लोगों ने रिकॉर्ड जनरेट कर लिया था। लगभग 600 से ज़्यादा लोग लाइव जो है वो वीडियो देख रहे थे सुबह पाँच बजे ही। तो आप भी जाकर उसका हिस्सा बनो, वहाँ पे बहुत ज़्यादा आपको हेल्पफुल कंटेंट मिलता है, आपको टेस्ट सीरीज़ भी मिलती है, क्वेश्चंस मिलते हैं प्रैक्टिस के लिए। तो उस वीडियो को मिस मत करना, भले यहाँ पे थोड़ा शाम को टाइम मिल जाए तो थोड़ा तब फॉलो कर लेना, लेकिन उस वीडियो को देख लेना, क्योंकि उसमें वीडियो के अंत में आपके लिए प्रैक्टिस के लिए कुछ क्वेश्चंस मिल जाते हैं, ठीक है।
नाउ यहाँ पर दो आर्टिकल आपको देखने को मिलेंगे। एक तो बात करता है ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में। देखो कल ही मैंने आपको ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में पढ़ाया है और आज ग्रीन हाइड्रोजन को लेकर कम से कम पाँच छः आर्टिकल्स आए न्यूज़पेपर के अंदर। तो हमारे पास में एक Editorial भी है ग्रीन हाइड्रोजन के ऊपर, तो मैं आपको वहीं पर समझा दूंगा ग्रीन हाइड्रोजन का मिशन पूरा क्या है। वैसे कल मैंने आपको समझाया था, लेकिन कोई बात नहीं, एक आपको फिर भी ओवरव्यू मैं आज भी दे दूंगा। तो Editorial पे जब हम चलेंगे ना अभी, तो वहीं पर सारे कॉन्सेप्ट्स आपको क्लियर हो जाएंगे। तो इस आर्टिकल को यहाँ से पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, तो टाइम वेस्ट करना बेकार रहेगा। उससे अच्छा है काम के आर्टिकल पर थोड़ा सा ध्यान दिया जाए। यहाँ पर एक आर्टिकल आपको ये वाला देखने को मिलेगा, ये थोड़ा सा रेलिवेंट है। इसको हम लोग जीएस पेपर नंबर थ्री इकोनॉमी से लिंक कर सकते हैं। क्या बात की जा रही है, जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह जी, ये अभी हमारे जो अंडमान के अंदर में पोर्ट ब्लेयर होता है ना, अंडमान की जो कैपिटल है पोर्ट ब्लेयर, यहाँ पर ढेर सारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बनाया जा रहा है। आपको पता होगा वैसे अभी निकोबार आइलैंड्स के ऊपर भी हम लोगों ने डेवलपमेंट प्रोजेक्ट को लगा रखा है, वहाँ पर भी जो विकास है वो काफ़ी तेज़ी से चल रहा है। काफ़ी सारे जो प्रोजेक्ट्स हम लगा रहे हैं उसके लिए ढेर सारा जो पैसा है वो भी अनाउंस किया गया है। तो अंडमान निकोबार जो आइलैंड्स हैं, जो हमारी यूनियन टेरिटरीज़ हैं, यहाँ पर लगातार डेवलपमेंट चल रहा है, लगातार इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहा है। तो अभी यहाँ पर ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड हो रहा है ना, यहाँ पर इसको हमारे डिफेंस मिनिस्टर देखते हैं और देखते हुए यहाँ पर ये बोलते हैं कि बिल्कुल हमें इसको और तेज़ी से एक्सपैंड करना होगा, क्योंकि ये इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे लिए ज़रूरी भी है। ज़रूरी इसलिए है क्योंकि इसके माध्यम से हम चाइना के ऊपर नज़र रख पाएंगे, क्योंकि अंडमान निकोबार आइलैंड आपको पता है इंडियन ओशन रीजन में है और इंडियन ओशन रीजन में जो चाइना है ना वो अपना एक्सपेंशन कर रहा है। लंबे समय से चाइना लगातार पैर पसारता जा रहा है वहाँ पर। तो हम क्या कर सकते हैं, अंडमान निकोबार आइलैंड में प्रॉपरली इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप कर कर वहाँ पर अच्छी खासी पॉपुलेशन को बसा कर वहाँ से भी हम लोग नज़र रख सकते हैं चाइना के ऊपर में। हमारी एक बहुत बड़ी पकड़ जो है अंडमान निकोबार आइलैंड्स पर बन सकती है। ठीक है, तो उसके लिए यहाँ पर यह बताया गया। साथ ही साथ मैंने आपको ये ऑलरेडी बता दिया कि हाल ही में जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट है उन्होंने लगभग बहत्तर हज़ार करोड़ रुपए जो है ना वो अनाउंस कर दिए हैं, क्लियर कर दिया है ग्रेटर निकोबार आइलैंड के लिए। यानी कि जो निकोबार आइलैंड है ना, यहाँ पर कुछ डेवलपमेंट चलेगा, काफ़ी सारे जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स है वो बनाए जाएंगे, उसके लिए पैसा अनाउंस कर दिया है। तो चाइना पर निगरानी रखने के लिए इस प्रकार से जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो अपग्रेड किया जा रहा है। ठीक है, बात क्लियर हो गई। ये तो हो गया हमारा करंट इशू। अब इसको करना है अपने स्टैटिक पोर्शन से लिंक, बैकग्राउंड से लिंक। इसमें से क्या क्वेश्चन बन सकता है, इसमें से आपको पता है पोर्ट ब्लेयर बेसिकली एक लोकेशन की बात यहाँ पर की जा रही है। तो पोर्ट ब्लेयर जो लोकेशन है उसको मैप में अच्छे से देख लो, वही आपको काम आएगी, वहीं से क्वेश्चन बनेंगे। तो चलो मैं आपको बताता हूँ किस प्रकार से क्वेश्चन बन सकते हैं। जब आप मैप देखते हो तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा हमारा महान भारत, और नीचे आपको यहाँ पर अंडमान निकोबार आइलैंड्स यहाँ पे नजर आएंगे। ठीक है ना, ये है अंडमान निकोबार आइलैंड्स। इनको जब आप लोग जूम करोगे तो इस प्रकार से यहाँ पर आपको ये देखने को मिलेंगे। ऊपर तो हो गए अंडमान आइलैंड्स और नीचे हो गए हमारे निकोबार आइलैंड्स। इनमें बीच में टेन डिग्री का आपको पता होगा यहाँ पर एक लाइन है और इसी लाइन से यहाँ पर ये सेपरेट हो जाते हैं। ठीक है ना, ये आपको ध्यान में रखना है। ये जो टेन डिग्री चैनल है ना, इससे यहाँ पर अंडमान और निकोबार आइलैंड जो है वो सेपरेट होते हुए नजर आते हैं। अंडमान अलग हो जाता है, निकोबार अलग हो जाता है। तो ध्यान रखना, हम साथ में काउंट करते हैं, ये वाले अंडमान आइलैंड्स हो गए, ये वाले निकोबार आइलैंड्स हो गए।
अभी जो हम बात कर रहे हैं पोर्ट ब्लेयर की, वो कहाँ पर है सर? तो अंडमान आइलैंड्स पर आप देखोगे ना, यहाँ पर ये पोर्ट ब्लेयर नज़र आएगा, ये लिखा हुआ भी आपको दिख रहा होगा, ये है एग्जैक्टली पोर्ट ब्लेयर। समझ में आ गई बात? चलो आगे आते हैं। अब उसके अलावा क्या पढ़ना है? उसके अलावा जो मैं आपको बातें बातें बताने वाला हूँ वो पढ़ना है, ठीक है ना। क्या बातें हैं? अंडमान निकोबार आइलैंड बेसिकली भारत की यूनियन टेरिटरी है, बहुत सिंपल है, सबको पता है। दूसरा यहाँ पे बात ये निकल कर आती है, ये कहाँ पर स्थित है? इंडियन ओशन में स्थित है, है ना। इसके आसपास इंडोनेशिया, थाईलैंड जैसे देश पड़ जाते हैं, क्योंकि इंडोनेशिया, थाईलैंड यहाँ पर आपको बराबर में देखने को मिलेंगे, इधर अंडमान निकोबार आइलैंड देखने को मिलेंगे, तो पास में ये देश आ जाते हैं। अंडमान और निकोबार आइलैंड दोनों यहाँ पर आप कह सकते हो कि सेपरेट होते हैं एक पैरेलल लाइन की मदद से, और वो पैरेलल लाइन कौन से डिग्री पर है? वो बेसिकली टेन डिग्री नॉर्थ पर है, ठीक है ना। तो ध्यान रखना, ये जो दोनों ग्रुप्स हैं अंडमान और निकोबार आइलैंड, इनके बीच में से टेन डिग्री नॉर्थ पैरेलल की लाइन आपको देखने को मिल जाती है। इसके ऊपर अंडमान आ जाता है, नीचे आपको निकोबार आइलैंड्स देखने को मिल जाएंगे, ठीक है, बात क्लियर हो गई। उसके बाद यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषाएं basically as a official language देखने को मिलेंगी। उसके साथ साथ जो बंगाली है वो भी एक डोमिनेंट मोस्ट स्पोकन लैंग्वेज है, बंगाली भी बहुत ज़्यादा बोली जाती है, क्योंकि इन आइलैंड्स के ऊपर में छब्बीस परसेंट के आसपास जो आबादी है वो बंगाली की देखने को मिलती है, इस वजह से ये वाली भाषा भी बोली जाती है। और अंडमान निकोबार आइलैंड्स पर ही कुछ पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स देखने को मिलेंगे, यानी कुछ ऐसे ट्राइबल ग्रुप्स जिनकी संख्याएं लगातार ख़त्म होती जा रही हैं, बहुत कम हो चुकी हैं, बहुत खतरे में वो ट्राइबल ग्रुप्स आपको देखने को मिलेंगे। तो कौन कौन से ट्राइबल ग्रुप्स हैं? जैसे यहाँ पर ग्रेट अंडमानीज, ग्रेट अंडमानीज पाए जाते हैं स्ट्रेट आइलैंड पर। फिर उसके बाद ओंगेस, ओंगेस यहाँ पर ट्राइब्स पाई जाती हैं। फिर उसके बाद में यहाँ पर जारावा, जारावा ट्राइब भी यहीं पर देखने को मिलेगी। देन सेंटिनलीज, देन उसके बाद में शोम्पेन, ये सारी की सारी जो ट्राइब्स हैं ना वो यहीं पर देखने को मिलती हैं, ठीक है ना। जैसे ओंगेस पाई जाती है अंडमान के अंदर में, जारावा आपको मिडिल अंडमान में, सेंटिनलीज आपको सेंटिनल आइलैंड में, शोम्पेन ट्राइब आपको ग्रेट निकोबार में देखने को मिल जाती है। कहोगे ये भी ध्यान रखना है, बिल्कुल ध्यान रखना है। कैसे ध्यान रखोगे? रिविजन कर करके, हर संडे रिविजन करना है, भरपूर मात्रा में रिविजन करना है, तभी चीज़ें याद रह पाएंगी। तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि क्वेश्चन बना है क्या पहले कोई? हाँ, पहले कई सारे क्वेश्चन बने हैं। देखो मैं आपको एक एक करके दिखाता हूँ। साल 2014 में UPSC ने एक प्रश्न पूछा था। प्रश्न क्या था कि यहाँ पर नीचे ऑप्शन के अंदर आपको चार अलग अलग पेयर्स दिए गए हैं। पूछा यह गया इनमें से कौन सा एक पेयर है जो कि टेन डिग्री चैनल से सेपरेट होता है। तो मैंने अभी आपको बताया था अंडमान निकोबार आइलैंड के बीच में यहाँ पर टेन डिग्री यहाँ पर जो पैरेलल लाइन है वो जाती है, इसके ऊपर अंडमान आ जाता है, नीचे यहाँ पर निकोबार आ जाता है। तो सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। बात क्लियर हो गई। उसके बाद दो हज़ार नौ में भी यहाँ पर एक सवाल पूछा गया था। सवाल ये था कि जो नीचे ऑप्शन में दिए गए आइलैंड्स हैं इनमें से कौन सी जगह पर बेसिकली जो शोम्पन ट्राइब है वो पाई जाती है? नीलगिरी हिल्स, निकोबार, स्पीति वैली या लक्षद्वीप आइलैंड। अभी आपने पढ़ा था शोम्पन ट्राइब पाई जाती है निकोबार आइलैंड में, तो ऑप्शन भी इसका सही उत्तर हो गया। फिर एक और इसी प्रकार का सवाल फिर से दो हज़ार चार में ही पूछा गया था। क्वेश्चन यहाँ पर क्या था कि कौन सी यूनियन टेरिटरी, नीचे जो आपको अलग अलग यूनियन टेरिटरीज दी गई हैं, कौन सी यूनियन टेरिटरी में ओंगे ट्राइब पाई जाती है, ओंगे ट्राइब रहती है?
तो अभी आपने पढ़ा था अंडमान के अंदर में, तो बेसिकली ऑप्शन नंबर ए जो है ना वो अंडमान निकोबार आइलैंड्स सही हो जाएंगे। तो मतलब अंडमान निकोबार आइलैंड्स को लेकर ही दो तीन क्वेश्चंस मैंने आपको यहाँ पर दिखा दिए हैं। और भी कई सारे क्वेश्चन हैं, कोरल रीफ को लेकर पूछा गया था, है ना। अभी भी मुझे यहाँ पे और भी क्वेश्चंस मैं आपको बता सकता हूँ जो कि अंडमान निकोबार आइलैंड्स को लेकर हैं। तो लोकेशन कितनी इंपॉर्टेंट है ये आपको पता चल गई। चलो आगे आते हैं उसके बाद अगले आर्टिकल पर। नाउ नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल, यहाँ पर इसको आप लोग GS paper number two international relation से रिलेट कर पाओगे। इंडिया और फ्रांस के रिलेशंस का डिस्कशन हम यहाँ पर करेंगे। तो हुआ यहाँ पर यह है कि इंडिया और फ्रांस ने दोनों ने मिलकर कुछ सिक्योरिटी और डिफेंस को लेकर अपने आपस में पॉइंट ऑफ व्यूज़ को शेयर किया है। रिसेंटली यहाँ पर यह होता है कि जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं हमारे अजीत डोभाल साहब, ये थर्सडे में क्या करते हैं, इंडिया और फ्रांस के बीच में जो स्ट्रेटेजिक डायलॉग है इसका जो छत्तीसवां राउंड है वो यहाँ पर डिस्कशन करते हैं इमैनुअल मैक्रों साहब के साथ में। उसके साथ साथ यहाँ पर फ्रांस के ही जो बेसिकली यहाँ पर आपको एक एनएसए देखने को मिलेंगे, यानी कि ये फ्रांस के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र आपको देखने को मिलेंगे जिनका नाम है इमैनुअल बॉन। अच्छा, मैंने ऊपर इमैनुअल मैक्रोन बोल दिया ना, इमैनुअल मैक्रोन नहीं, इमैनुअल बॉन, इनका नाम है इमैनुअल बॉन, ठीक है ना। तो ये फ्रांस के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं। इनके साथ में अजीत डोभाल साहब ने बातचीत करी है। अजीत डोभाल साहब के साथ साथ यहाँ पर ये हमारे प्राइम मिनिस्टर के साथ भी मिले हैं। उसके साथ साथ हमारे external affair minister S Jaishankar साहब के साथ भी यहाँ पर ये मिलकर गए हैं। तो यहाँ पर आप कह सकते हो जब इनकी मीटिंग हो रही थी तो उन्होंने काफ़ी सारे टॉपिक्स के बारे में डिस्कस किया, जैसे रशिया यूक्रेन का कॉन्फ्लिक्ट के बारे में चर्चा की गई, अफगानिस्तान के अंदर में जो टेररिज्म बढ़ रहा है उसके बारे में, कैसे आतंकवाद से लड़ सकते हैं वो टॉपिक डिस्कस किया गया, साइबर सिक्योरिटी के बारे में डिस्कशन किया गया, यानी कि जो भी यहाँ पर अभी साइबर फ्रॉड्स बढ़ते जा रहे हैं उसको हम कैसे टैकल कर सकते हैं, दोनों कंट्रीज़ के बीच में डिफेंस कोऑपरेशन कैसे और मजबूत हो सकते हैं उसके बारे में यहाँ पर डिस्कशन किया गया है, ठीक है। ये बात यहाँ पे बोली गई है। उसके साथ साथ यहाँ पर बेसिकली यहाँ पे फ्रांस ने, आप कह सकते हो फ्रांस का एक बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री है भारत के लिए, क्योंकि हम लोग बहुत सारे जो डिफेंस इक्विपमेंट्स हैं वो फ्रांस से परचेज़ करते हैं। क्या क्या परचेज़ करते हैं वो सब अभी मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा, ठीक है। बाकी यहाँ पर इन्होंने बोला है कि जो कई सारे चैलेंजेस हैं इनके रिलेशंस के बीच में, उन चैलेंजेस को हटाते हुए उन चैलेंजेस से कैसे लड़ा जा सकता है, कैसे इंडिया फ्रांस और ज़्यादा करीब आ सकते हैं, उसके बारे में प्रॉपरली डिस्कशन यहाँ पर किया गया है। ये बात क्लियर हो गई। तो ये तो आपका करंट इशू है कि हाँ भैया इंडिया फ्रांस के बीच में बातचीत हुई है, दोनों के लीडर्स के बीच में बातचीत हुई है। यहाँ से हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हमारे एनएसए थे और उधर से यहाँ पर फ्रांस के एनएसए आए थे, उन्होंने यहाँ पर इस सारा का सारा जो डिस्कशन है वो किया है, ठीक है। इतना तो यहाँ पे आपने करंट इशू में समझ लिया। क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है, बिल्कुल नहीं बनेगा। क्वेश्चन में आप अगर आपको क्वेश्चन कवर करना है, देखो यहाँ पे ना मेंस के अंदर क्वेश्चन बन सकता है, प्रीलिम्स में ही बन सकता है। कैसे क्वेश्चन बनेगा मैं आपको समझाऊंगा। तो इंडिया और फ्रांस के रिलेशंस आपको पता होने चाहिए। तो यहाँ पे चलो हम लोग बात करेंगे इंडिया और फ्रांस के रिलेशंस के बारे में थोड़ा डिटेल से, ठीक है ना। आपने कोई भी अगर इंटरनेशनल रिलेशंस की किताब उठा रखी है, कोई भी किताब परचेज कर रखी है, उसमें भी आपको यही पॉइंट्स मिलेंगे जो कि मैं अभी आपको समझाने वाला हूँ। देखो फ्रांस यहाँ पर पहला ऐसा देश था जिसने भारत के साथ में स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप को साइन किया था कोल्ड वॉर के अंत होते ही। कोल्ड वॉर जैसे समाप्त हुआ तब फ्रांस यहाँ पर पहला देश बना जिसने हमारे साथ में पार्टनरशिप को साइन किया, लगभग 1998 की बात है, ठीक है ना। ये बात क्लियर हो गई।
उसके बाद में आप देखोगे जो फ्रांस है, फ्रांस उन्हीं कुछ देशों में से है जिन देशों ने भारत को सपोर्ट किया था जब भारत ने 1998 में न्यूक्लियर वेपन्स की टेस्टिंग की थी। न्यूक्लियर वेपन हमने टेस्ट किया था, अमेरिका सैंक्शंस लगा रहा था इंडिया के ऊपर में, कुछ ही कंट्रीज थी जो कि इंडिया को सपोर्ट कर रही थी जिसमें रशिया था, तो फ्रांस भी यहाँ पर था जो कि इंडिया को सपोर्ट कर रहा था। बात क्लियर हो गई। आज के समय पर फ्रांस जो है इंडिया का एक मोस्ट रिलायबल पार्टनर है, हम काफ़ी विश्वास कर सकते हैं। और साथ ही साथ में कुछ इंपॉर्टेंट इशूज़ जैसे कि कश्मीर का इशू हो गया, आतंकवाद का इशू हो गया, इस पर यहाँ पे फ्रांस इंडिया को ही सपोर्ट करता है। अब दोनों कंट्रीज़ में डिफेंस कोऑपरेशन के बारे में थोड़ा डिस्कस करते हैं। देखो दोनों कंट्रीज़ के जो डिफेंस कोऑपरेशन है बहुत अच्छे हैं। दोनों देशों के बीच में कई सारे अभ्यास किए जाते हैं, लगभग तीन अभ्यास आपको देखने को मिलेंगे। दोनों देशों की आर्मी, नेवी और एयरफोर्स, इन दोनों के बीच में अलग अलग अभ्यास होते हैं। ध्यान रखना, जैसे दोनों देशों की आर्मी के बीच में होता है एक्सरसाइज शक्ति, दोनों की नेवी के बीच में एक्सरसाइज वरुण, दोनों की एयरफोर्स के बीच में एक्सरसाइज गरुड़। यहीं से प्रश्न बनेगा प्रीलिम्स के अंदर में। आपको पता होगा कि चाइना के साथ में हम हैंड इन हैंड एक्सरसाइज को करते हैं। UPSC ने यही प्रश्न पूछा था कि हैंड इन हैंड एक्सरसाइज कौन से देश के साथ में हम करते हैं, तो यहाँ पर एग्जाम्पल वो इसका आंसर था चाइना। तो ध्यान रखना यहाँ पर आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के साथ में, यानी कि हमारी दोनों देशों की आर्मी, नेवी, एयरफोर्स के बीच में कौन कौन से अभ्यास होते हैं, नाम ध्यान रखना। ठीक है, बात क्लियर हो गई। उसके बाद में फ्रांस से हमने कई सारी इंपॉर्टेंट डील्स कर रखी हैं। आपको पता होगा जो राफेल है वो हमने फ्रांस से ही परचेज़ किया है। उसके साथ साथ जो हमारी मेन सबमरीन्स है वो भी हमने फ्रांस के अंडर ही बनवाई हैं, है ना। फ्रांस के साथ में कई सारे अग्रीमेंट्स करके हम लोगों ने अलग अलग सबमरीन्स को डेवलप किया है। तो ये बेसिकली फ्रांस के साइड से बेनिफिट मिलता है। दोनों कंट्रीज़ के कुछ इंपॉर्टेंट एजेंडाज हैं, जैसे दोनों कंट्रीज़ का मेजर फोकस है क्लाइमेट चेंज के ऊपर काम किया जाए, जो टेम्परेचर लगातार बढ़ रहा है, पोल्यूशन बढ़ रहा है, इसको रोका जाए, है ना। साथ ही साथ में टेररिज्म को रोका जाए, साइबर सिक्योरिटी के ऊपर काम किया जाए, डिजिटल टेक्नोलॉजी के ऊपर काम किया जाए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट एजेंडाज हैं जो कि जहाँ पर दोनों के दोनों पॉइंट ऑफ व्यूज़ बिल्कुल कॉमन होते हैं, दोनों के पॉइंट ऑफ व्यूज़ बिल्कुल कॉमन हैं। देन उसके बाद एक बात और की जाती है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस के बारे में आपने सुना होगा। इंटरनेशनल सोलर अलायंस का जो फाउंडेशन है, या फिर आप कह सकते हो इसको पूरी तरह से जो बनाया गया बॉडी को, इसके पीछे भी यहाँ पर इंडिया और फ्रांस थे, जिन दोनों ने मिलकर यहाँ पर आईएसए को बनाया, जिसका हेडक्वार्टर आज के समय पर गुरुग्राम में यानी भारत में देखने को मिलता है। क्लियर हो गई बात। चलो इस प्रकार से आपने यहाँ पर इस आर्टिकल को पढ़ना था। आगे आते हैं। नाउ एक छोटा सा आर्टिकल आपको यहाँ पर ये देखने को मिलेगा, इसको भी थोड़ा जल्दी से हम कवर करेंगे। यहाँ पर क्या मेंशन किया गया, आओ थोड़ा सा हम लोग कॉन्टेक्स्ट देखते हैं। यूजीसी के बारे में आपको पता होगा, यानी यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन। तो यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन क्या करता है, आपके जितने भी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनको हैंडल करने का, उनको रेगुलेट करने का जो काम है वो यूजीसी के पास में ही है। ठीक है, तो इन्होंने यहाँ पर कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस के बारे में बताया है। वो यहाँ पे नॉर्म्स ये लेकर आए हैं कि भाई उन नॉर्म्स के अंदर में, उन रूल्स में क्या हो सकता है कि जो फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ हैं, विदेशों की जो अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ हैं, वो अपने कैंपस भारत के अंदर लगा सकती हैं और उनको कुछ पावर्स भी दी जाएंगी। तो बाहर की यूनिवर्सिटीज़ इंडिया में आकर कैंपस लगाएं, उसके लिए यहाँ पर कुछ रूल्स वगैरह तैयार किए जा रहे हैं।
ये बात यहाँ पे बताई है। सब कुछ इंप्लीमेंट नहीं हुआ है, अभी धीरे धीरे काम चल रहा है। तो यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन ने अनाउंसमेंट कर दिया है ड्राफ्ट नॉर्म्स का। अभी यहाँ पर इसके ऊपर काफ़ी काम किया जाएगा, बाद में यहाँ पर इस प्रॉपरली रूल्स एंड रेगुलेशंस को इम्प्लीमेंट किया जाएगा। यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि जो भी फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ हैं, यानी दुनिया में जो टॉप 500 ग्लोबल रैंकिंग के अंदर आने वाली यूनिवर्सिटीज़ हैं, वो बेसिकली अपना कैंपस भारत के अंदर सेटअप कर सकती हैं। और न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 के तहत भी हमारा फोकस यही है कि जो दुनिया भर की टॉप यूनिवर्सिटीज़ है वो इंडिया के अंदर ऑपरेट करें, इंडिया के अंदर काम करें, इंडिया के अंदर एजुकेशन को प्रोवाइड करवाएं। और फ़ायदा यहाँ पर यह होगा कि हम इन यूनिवर्सिटीज़ को थोड़ी बहुत पावर्स देंगे, जैसे अपने हिसाब से ये अपने आप को कर पाएंगे, गवर्नेंस कर पाएंगे अपना, है ना। उसके बाद में जैसे हमारी आज के समय पर हमारी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, हमने इनके ऊपर जो फीस वगैरह है उसके ऊपर एक लिमिट सेट कर रखी है, वैसा इनके ऊपर नहीं किया जाएगा। अपने हिसाब से ये लोग फीस वगैरह डिसाइड कर सकते हैं, क्या फ़ीस रखनी है क्या नहीं रखनी है। तो कुछ पावर्स वगैरह इनके हाथ में भी रहेंगी, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। फिर यहाँ पर बोला गया कि लगभग देखो क्या होगा, 45 दिनों के अंदर अंदर जो यूजीसी है वो यहाँ पर एक अप्रूवल लेकर आने वाला है, एक अप्रूवल देगा इन फॉरेन इंस्टीट्यूशन को। तो बाहर के जो भी कैंपस है वो इंडिया आ सकते हैं, वो यूजीसी से अप्रूवल ले सकते हैं और अपने कैंपस भारत में लगा सकते हैं। और इनिशियल जो अप्रूवल होगा वो 10 साल का होगा, यानी 10 साल तक आप अपना कैंपस इंडिया में लगा सकते हो और उसको वापस से यहाँ पे हम एक्सटेंड कर सकते हैं, आगे के लिए बढ़ा सकते हैं। जो फीस वगैरह वो थोड़ी रीजनेबल ही रखी जाएगी, मतलब यह है कि फिर भी जोर नहीं देंगे उनके ऊपर, लेकिन एक रीजनेबल फ़ीस रखी जाएगी। उसके बाद बाद ये फ़ायदा होगा कि इनको जो भी यहाँ पर मतलब आप कह सकते हो उनके पास में जो भी पावर्स हैं वो अलग से यहाँ पर इनको बता दी जाएंगी। उसके बाद में जो भी स्टूडेंट्स यहाँ से पढ़ेगा, इन कैंपस से पढ़ेगा, वहाँ पे जो क्वालिफिकेशंस यहाँ पर स्टूडेंट्स बेसिकली गेन करने वाला है वो क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया उन्हीं के कंट्री के बेसिस पर होगा, यानी कि उनकी जो मेन यूनिवर्सिटी है ना उनके देश में, वही वाला यहाँ पे क्वालिफिकेशंस इनको दिया जाएगा, वही वाला बेसिकली रिकग्निशन इन स्टूडेंट्स को यहाँ पे प्राप्त होगा। साथ ही साथ में इनको ऑटोनॉमी पावर ये दी जाएगी। ये काफ़ी सारे जो स्टाफ है, टीचर्स फैकल्टीज़ का जो स्टाफ है, ये इंडिया से भी यहाँ पर रिक्रूट कर सकते हैं, इंडिया के लोग भी यहाँ पे काम कर सकते हैं। प्लस अगर ये चाहे तो अपने कंट्री से भी स्टाफ वगैरह लेकर आ सकते हैं। तो ये भी यहाँ पर एक बेनिफिट देखने को मिलेगा इनको। साथ ही साथ में ये बोला गया जो ये इंस्टीट्यूशंस हैं इनको ये फ़ायदा होगा कि यहाँ पर ये अपना जो भी फंड वगैरह उन्होंने कमाया है तो इसका क्रॉस बॉर्डर यानी कि बाहर अपना कंट्री के अंदर फंड वगैरह भेज सकते हैं, है ना, रेमिटेंसेस भेज सकते हैं। तो बहुत सारे फ़ायदे यहाँ पर इनको अलग से दिए जा रहे हैं। बाकी आने वाले समय पर किस प्रकार से ये इंप्लीमेंट होगा वो देखने वाली बात है, किस प्रकार से रूल्स एंड रेगुलेशंस आते हैं प्रॉपरली वो यहाँ पर देखने वाली बात है। फिलहाल आर्टिकल में केवल इतनी कहानी थी, तो बस इतना सा यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है। चलो आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। नाउ आएंगे इकोनॉमी के पेज के ऊपर, बिजनेस सेक्शन के ऊपर। बिजनेस सेक्शन पर इकलौता आर्टिकल इंपॉर्टेंट है। ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में वापस से चर्चा की गई है, तो यार इसको स्किप करना। ग्रीन हाइड्रोजन पढ़ पढ़ के पक गए हो, कल आपने पढ़ा है ना, मैंने बोला ना आज कई सारे आर्टिकल्स आए हुए हैं। अभी Editorial के अंदर ये आर्टिकल आया है फिर से, तो मैं वहाँ पर आपको बता दूंगा क्या क्या है ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में।
लेकिन एक आर्टिकल ये है, इसको आप लोग जीएस पेपर नंबर थ्री इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से आप कह सकते हो लिंक कर पाओगे। आर्टिकल क्या बोलता है, जो हमारी रबर इंडस्ट्री है, जैसे हमारी टी इंडस्ट्री होती है, कॉफ़ी इंडस्ट्री होती है, उसी प्रकार की रबर इंडस्ट्री भी है। तो जो रबर इंडस्ट्री है ये ये चाहती है कि जो सरकार ने टैक्सेस लगा रखे हैं नेचुरल रबर के इंपोर्ट के ऊपर, यानी काफ़ी सारा नेचुरल रबर हम मंगाते हैं बाहर से अपने देश के अंदर में, तो उसके ऊपर सरकार ने टैक्स लगा रखे हैं। तो यहाँ पे इंडस्ट्री चाहती है उस टैक्स को हटा दिया जाए, क्योंकि इंडिया के अंदर देखो नेचुरल रबर ग्रो तो किया जाता है, लेकिन इस साल हम थोड़ी प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं। आप इंडिया में आपकी बार देखोगे जो प्रोडक्शन है नेचुरल रबर का वो इनएफिशिएंट रहा है, बहुत कम रहा है, है ना। तो हम लोग लोगों की डिमांड पूरी नहीं कर पाएंगे। लगभग डिमांड आ रही है बारह पॉइंट अड़तीस लाख टन की और प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा कम है। तो इस वजह से जो बाहर से नेचुरल रबर आ रहा है इसके ऊपर आपने टैक्स लगा रखा है, उस टैक्स की वजह से ये नेचुरल रबर और महंगा हो जा रहा है। तो आपको इसके ऊपर टैक्स कम करना चाहिए, ये यहाँ पर बेसिकली ये इंडस्ट्री चाहती है, ताकि इन, इन इंडस्ट्री को थोड़ा बहुत फ़ायदा हो जाए। ठीक है, यहाँ पर आप देख पाओगे ये बोला जा रहा है कि जो इंडिया है ना वो बेसिकली रबर चलो थोड़ा बहुत प्रोड्यूस करता है, अब की बार हम लोग यहाँ पर इतना हिट नहीं कर पाए, लेकिन उसके बावजूद भी एक होता है रबर इथाइलिन प्रोपलाइन डाइन मोनोमर, ठीक है ना, क्या होता है rubber ethylene propylene diene and monomer. तो ये चीज़ जो है ना ये भारत प्रोड्यूस नहीं करता और इसके प्राइसेस रशिया यूक्रेन की वॉर की वजह से डबल हो चुके हैं, कोरोना की वजह से डबल हो चुके हैं। तो हम चाहते हैं कि जो हमारी केंद्र सरकार है ना वो बेसिकली इसके प्रोडक्शन को यहाँ पर इंडिया के अंदर बढ़ावा दे, और प्रोडक्शन को बढ़ावा देने के साथ साथ जो आज के समय पर ये बाहर से हम लोग ले रहे हैं, परचेज कर रहे हैं, इसके ऊपर जो टैक्स वगैरह है वो ख़त्म कर दे, क्योंकि टैक्स और देना पड़ेगा तो इसकी वजह से ये सामान और महंगा हो जा रहा है, क्योंकि इसके ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी लगाई है ना, तो ये सामान आएगा इंडिया में तो और महंगा हो जाएगा, तो इनको ज़्यादा पैसा देना पड़ रहा है। तो इस वजह से यहाँ पर ये कह रहे हैं कि सरकार को सपोर्ट करना चाहिए इस नेचुरल रबर इंडस्ट्री को आज के समय पर जब ये इंडस्ट्री सफ़र कर रही है। आई होप आपको ये बात क्लियर हो गई है। तो ये तो आपने करंट इशू समझ लिया, लेकिन अब इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड डेटा भी आपको कवर करना पड़ेगा, यानी नेचुरल रबर क्या है, है ना, ये सारी बातें आपको पता होनी चाहिए। इस आर्टिकल को GS paper number one agricultural resources, GS paper number three cropping cropping pattern के पॉइंट ऑफ व्यू से आप लिंक कर पाओगे, ठीक है ना। तो नेचुरल रबर की बात करेंगे तो रबर जो है ना ये एक बेसिकली पेड़ से मिलता है, उस पेड़ को हम बोलते हैं हैविया ब्रेसिलियंसिस। हैविया ब्रेसिलियंसिस नाम के पेड़ से ये रबर हम लोग को मिलता है, ठीक है ना। अब बेसिकली रबर डायरेक्टली नहीं मिलता है, यहाँ से हम लेटेक्स निकालते हैं, फिर उससे यहाँ पर रबर को बनाते हैं। अब आज रबर काफ़ी सारे इंडस्ट्रीज़ के अंदर इस्तेमाल किया जाता है, हमारे defence, national security, industrial development, सभी जगह पर रबर का यूज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। ध्यान रखना, रबर एक इक्वेटोरियल क्रॉप है, खासकर ट्रॉपिकल रीजन के अंदर ही ग्रो करती है। इसके लिए जो टेम्परेचर चाहिए होता है वो लगभग 25 डिग्री सेल्सियस से ऊपर का चाहिए होता है, ठीक है। खासकर यहाँ पर जो एलुवियल सॉइल होती है उसमें बेहतरीन तरीके से ये रबर का प्लांटेशन हम लोग कर सकते हैं।
अब बात करते हैं इंडिया के बारे में कि इंडिया के अंदर रबर की क्या सिचुएशन है। जो अंग्रेज थे इन्होंने पहला रबर प्लांटेशन लगाया था इंडिया के अंदर में 1902 में। जो पेरियार नदी है केरला में, इसी के किनारे यहाँ पर यह पहला प्लांटेशन लगाया गया था। इंडिया आज के समय पर छठा सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है नेचुरल रबर का पूरे दुनिया भर में, और हमारी प्रोडक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा थी बेसिकली 2017-18 में। अभी के समय पर ये प्रोडक्टिविटी काफ़ी कम हो चुकी है, मैंने आपको जैसे बताया, क्योंकि हम लोग थोड़ा सफ़र कर रहे हैं इस प्रोडक्शन के मामले में। इवन यहाँ पर भारत के अंदर जो सबसे ज़्यादा रबर का प्रोडक्शन होता है वो केरला, तमिलनाडु और कर्नाटका के अंदर किया जाता है। सरकार ने कई सारे इनिशिएटिव चलाए हैं रबर को बेसिकली प्रमोट करने के लिए, जैसे एक इनिशिएटिव का नाम है रबर प्लांटेशन डेवलपमेंट स्कीम, एक का नाम है रबर ग्रुप प्लांटिंग स्कीम। इस प्रकार के कई सारे यहाँ पर इनिशिएटिव्स उठाए गए हैं। साथ ही साथ में इस पर्टिकुलर इंडस्ट्री के अंदर जो बाहर का एफडीआई है, यानी कि बाहर से अगर कोई व्यक्ति पैसा इन्वेस्ट करना चाहता है इस इस पर्टिकुलर इंडस्ट्री में, तो 100% तक हमने इस एफडीआई को अलाउ कर रखा है। और ऐसा रबर के साथ साथ coffee, tea, cardamom, palm oil, इन सब इंडस्ट्रीज़ में भी हमने 100% एफडीआई को अलाउ कर रखा है। दुनिया भर में बात करें तो दुनिया भर में सबसे ज़्यादा बड़ा प्रोड्यूसर कौन है रबर का, तो उसमें आ जाता है Thailand, Indonesia, Malaysia, Vietnam, China, India. ये कंट्रीज़ आपको देखने को मिलेंगे जो कि सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन करती हैं रबर का। और सबसे ज़्यादा यूज़ कौन करता है, यानी कंजम्पशन कहाँ कहाँ पर किया जाता है, तो कंज्यूमर में आप देखोगे again China, India, USA, Japan, Thailand, Indonesia, Malaysia, ये बेसिकली कंज्यूमर के अंदर में आते हैं। हमारे यहाँ पर रबर इंडस्ट्री को पूरी तरह से देखने के लिए हमारे पास में पूरा एक एक्ट है प्रॉपर, जिसको हम लोग बोलते हैं रबर एक्ट 1947। तो यहाँ पर इसी एक्ट के माध्यम से हमने रबर बोर्ड को बनाया है। तो आपको पता है कोई भी अगर बॉडी एक एक्ट से बनती है तो उसको हम लोग स्टैचुरी बॉडी बोलते हैं। तो एक स्टैचुरी बॉडी है जो कि सरकार ने इस रबर एक्ट 1947 के तहत बनाई हुई है। इसका हेड ऑफिस आपको केरला में कोट्टयम जो है वहाँ पर देखने को मिलेगा। इसका काम है हमारी रबर इंडस्ट्रीज़ को सपोर्ट करने का। ठीक है, बात क्लियर हो गई। आगे आते हैं। यहाँ से एक प्रश्न बन सकता है, हेडक्वार्टर का नाम ध्यान रखना, थोड़ा मैंने प्लांट का जो नाम बताया उसका ध्यान रखना। UPSC ने साल 2008 में इसी प्रकार से प्रश्न पूछा था। यहाँ पे आपको अलग अलग बोर्ड्स के नाम दे दिए गए थे, coffee board, rubber board, tea board, tobacco board, और यहाँ पर आपको यहाँ पर हेडक्वार्टर्स दिए गए थे और आपको मैचिंग करनी थी। जैसे कॉफ़ी बोर्ड का हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है, रबर बोर्ड का आपको कोट्टयम में देखने को मिलेगा, है ना। इसी प्रकार से टोबैको बोर्ड का गुंटूर में देखने को मिलेगा। तो ये बेसिकली यहाँ पर बोला गया है, इस प्रकार से यहाँ पर आपको मैचिंग करनी है। तो वैसे इसका सही उत्तर क्या है? सही उत्तर यहाँ पर जो ऑप्शंस दिए गए ना, इसमें से है option number B, option number B 1342, ठीक है ना। 1342 मतलब यहाँ पर ये पहला बिल्कुल सही है। कॉफ़ी बोर्ड का हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है, रबर बोर्ड का कोट्टयम में है, उसके बाद में टी बोर्ड का बेसिकली यहाँ पर कोलकाता में और टोबैको बोर्ड का गुंटूर में है। ठीक है, तो इस प्रकार से मैचिंग को लेकर भी प्रश्न आ जाते हैं। बात क्लियर हो गई। नाउ चलते हैं हम लोग अपने Editorial Discussion के ऊपर। तो आज का पूरा का पूरा डिस्कशन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। इंडिया नेपाल के रिलेशंस के बारे में एक आर्टिकल है, इसको डिस्कस करेंगे। फिर उसके बाद में हमारा जो टीवी चैनल्स हैं उनको लेकर एक आर्टिकल है, हम हमने किस किस प्रकार से ग्रोथ पाई है इस पूरे नेटवर्क के अंदर में, टीवी नेटवर्क के अंदर में, उसके बारे में डिस्कशन किया गया है। ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में एक आर्टिकल है, उसके बारे में कवर करेंगे। तो आपको पता है, लेकिन हमेशा Editorial Discussion से पहले हम लोग लेते हैं एक मेंस का क्वेश्चन। तो आज का मेंस का प्रश्न क्या है उसको देख लेते हैं।
क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंट है, क्या बोलता है आपको बताना है, examine the challenges and opportunities of India's blue economy and suggest innovative strategies for the sustainable development of this sector. यानी जो हमारी ब्लू इकोनॉमी है, यानी समुद्र के माध्यम से जो भी हम लोग पैसा जनरेट करते हैं, हम अपनी इकोनॉमी को जनरेट करते हैं, वो बेसिकली ब्लू इकोनॉमी कहलाती है। क्योंकि ब्लू इकोनॉमिक मतलब है समुद्र के अंदर कितना सारा डेवलपमेंट होना, जो पोर्ट्स वगैरह है, है ना, बंदरगाह है, वहाँ से कितना सारा व्यापार होता है, वहाँ से पैसे का जनरेशन होता है। कई सारा हम लोग यहाँ पर फिशिंग करते हैं, वहाँ से पैसे का जनरेशन होता है। तो बहुत सारी यहाँ पर आप कह सकते हो अलग अलग रेवेन्यू जनरेशन है जिस पे कई सारे लोग डिपेंडेंट है, बहुत सारे लोगों की लाइवलीहुड इस समुद्र के ऊपर डिपेंडेंट होती है। तो ये बेसिकली ब्लू इकोनॉमी कहलाती है। तो इंडिया की ब्लू इकोनॉमी के अंदर में क्या क्या प्रॉब्लम्स, क्या क्या चैलेंजेस नज़र आती हैं और क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ नज़र आती हैं, ये आपको बतानी है। साथ ही साथ में आप क्या क्या इनोवेटिव स्ट्रेटजीज़ यहाँ पर लेकर आ सकते हो, क्या क्या नए तरीके लेकर आ सकते हो ताकि इस सेक्टर को और ज़्यादा डेवलप किया जा सके और ज़्यादा इसको विकसित किया जा सके, उसके लिए हम क्या कर सकते हैं ये आपने बताना है। तो इसका एक अच्छा सा आंसर लिखना है। आंसर लिखने के बाद में कहाँ पर सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education mains answer writing, आपको फुल फॉर्म लिखनी है, आपको मेरा चैनल मिलेगा। लगभग वहाँ पर बयालीस हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं, आप भी जाकर जुड़कर डेली बेसिस पर आंसर्स को लिख सकते हो। आंसर्स को लिखने के साथ साथ में क्या करना है, एटलीस्ट आप सभी लोग को दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं। जब आप सभी लोग दो दो आंसर्स को रिव्यू करोगे तो उससे कई सारा फ़ायदा होगा आपको भी, सामने वाले को भी। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे अपने नोट्स में इंक्लूड करने के लिए। सामने वाले के आंसर्स में अगर कोई मिस्टेक्स होती हैं तो आप उनको वो चीज़ें बता सकोगे। ठीक है, बात क्लियर हो गई। तो इसका एक आंसर लिखना है। तो कहोगे सर इसका कंटेंट वगैरह का आप प्रोवाइड करवाओगे क्या? हाँ, अभी मैं एक Editorial डिस्कस करूंगा। एक Editorial आया है The Hindu के बिजनेस लाइन के अंदर में, वहाँ से मैंने लिया है क्योंकि आज फ्राइडे है। फ्राइडे में आपको पता है The Hindu के अंदर एडिटोरियल्स कम आते हैं, लेकिन एक Editorial जब मैंने दूसरा न्यूज़पेपर उठाया तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा बेहतरीन देखने को मिला, तो मैंने सोचा वो डिस्कस किया जाए। उसी के बेसिस पर यहाँ पे आपको ये क्वेश्चन भी दिया गया है। तो उस Editorial के सारे के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, लेकिन पहले मैं आपको वो आर्टिकल दिखा देता हूँ। ना यहाँ पर आप देख पाओगे मैंने दूसरे न्यूज़पेपर से लिया है, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है इस वजह से लेना पड़ा, ठीक है ना, इसको हम स्किप नहीं कर सकते थे। तो बेसिकली The Hindu का ही आता है ये बिजनेस लाइन, है ना। तो यहाँ पर इन्होंने मेंशन कर रखा है ब्लू इकोनॉमी के बारे में। तो बेसिकली यहाँ पर ये जो Editorial है ये लिखा गया है किन के थ्रू, श्रीनाथ श्रीधरन के थ्रू। इन्होंने काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मेंशन किए कि किस प्रकार से हम इस पर्टिकुलर सेक्टर को ग्रो कर सकते हैं, कैसे हम लोग ब्लू इकोनॉमी से ढेर सारा रेवेन्यू का जनरेशन कर सकते हैं। चलो फिर डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। पहले तो हम समझेंगे कि ये जो इंडिया की ब्लू इकोनॉमी है ना, इसके अंदर हम किस प्रकार से बेनिफिट्स को बढ़ा पाएंगे, प्लस यहाँ पर ब्लू इकोनॉमी होती क्या है, ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स वगैरह जानने की कोशिश करेंगे। देखो राइटर यहाँ पर ये बोलता है कि दुनिया की जो सेवेंथ लार्जेस्ट कंट्री है बाय द लैंड एरिया, वो बेसिकली इंडिया देखने को मिलेगी। इंडिया का लैंड एरिया सबसे ज़्यादा है, सातवें नंबर पर आने वाला देश है। और उससे भी सरप्राइजिंग बात यह है कि हमारा एक बहुत बड़ा हिस्सा समुद्र को टच करता है, है ना। इंडिया का जो निचला हिस्सा आपको देखने को मिलेगा, सदर्न हिस्सा, वो बेसिकली काफ़ी बड़े समुद्र वाले रीजन को टच करता हुआ नजर आता है। और यही चीज़ कहीं ना कहीं इंडिया को बहुत सारे बेनिफिट्स देती है। और यहाँ पर हमारे कई सारे आइलैंड्स वगैरह भी देखने को मिलेंगे, कई सारे बीचेस हैं, अंडमान निकोबार आइलैंड्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। ये सब हमारी इकोनॉमी के अंदर एक बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं, ऐसा राइटर ने मेंशन किया है। यहाँ पर ये बोलते हैं कि देखो सरकार ने कई सारे इनिशिएटिव को लॉन्च किया जिससे हम लोग अपने ब्लू इकोनॉमी की ग्रोथ को बढ़ा रहे हैं। लेकिन इसमें जो प्रोजेक्ट है वो सबसे ज़्यादा कारगर प्रोजेक्ट आपको सागरमाला प्रोजेक्ट देखने को मिलेगा। इसका मकसद क्या है? इसका मकसद है कि भारत के पोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाना, यानी भारत के अंदर जो बंदरगाह होता है ना, जहाँ पे मतलब सामान आता है हमारा और यहाँ से सामान एक्सपोर्ट होता है समुद्र के माध्यम से, तो बंदरगाह पे रुकता है। तो बंदरगाह का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बेसिकली इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के तहत किया जा रहा है। इस प्रोजेक्ट से क्या होगा? इस प्रोजेक्ट से यहाँ पर हमारी कनेक्टिविटी इंप्रूव होगी, है ना, क्योंकि बंदरगाह बनेगा, यहाँ पे सामान आके रुकेगा, यहाँ पे उतरेगा, यहाँ से एक तरीके से लोड होगा सामान, फिर जाएगा, तो कनेक्टिविटी हमारी इंप्रूव होती हुई नजर आएगी बाकी सारे एरियाज से। ओवरऑल यहाँ पर उस एरिया के अंदर प्रॉपरली डेवलपमेंट भी होता हुआ नजर आएगा। तो ये इसके यहाँ पर कुछ बेनिफिट्स नज़र आते हैं। तो मतलब इस माध्यम से आज के समय पर सरकार इस ब्लू इकोनॉमी को सपोर्ट करती हुई नज़र आ रही है। लेकिन फिर भी इस पर्टिकुलर इकोनॉमी के अंदर ढेर सारे चैलेंजेस आपको देखने को मिलते हैं, जैसे कि क्लाइमेट चेंज का चैलेंज। क्लाइमेट चेंज यानी कि लगातार पोल्यूशन बढ़ रहा है, गर्मियाँ बढ़ रही हैं, तो उसके चक्कर में समुद्र में एक प्रॉब्लम आ रही है। वो प्रॉब्लम क्या है आगे मैं आपको समझाऊंगा। उसके बाद में समुद्र के अंदर पोल्यूशन बढ़ना, लगातार पोल्यूशन बढ़ रहा है। कभी-कभी मैरीन रिसोर्सेज का एक ओवर एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, यानी कि जो मछलियाँ हैं उनका शिकार बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, जिससे यहाँ पर वो जो रिसोर्सेज है वो लगातार ख़त्म होते जा रहे हैं। तो ये बहुत बड़े चैलेंजेस हैं, हमें इन चैलेंजेस को देखना होगा, इन चैलेंजेस को टैकल करते हुए अपनी ब्लू इकोनॉमी को और ज़्यादा प्रमोट करना होगा। ये बात यहाँ पर राइटर मेंशन करते हैं। चलो ये तो बात आपने समझ लिया कि राइटर ने आर्टिकल लिखा क्यों। अब यहाँ पे बात ये आती है कि सर ब्लू इकोनॉमी आखिरकार होती क्या है, समझते हैं। ब्लू इकोनॉमी का मतलब यहाँ पर यह है कि देखो जो भी हमारे पास में मैरीन रिसोर्सेस हैं, जो भी हमारे पास में समुद्र का एरिया है, उसका हम प्रॉपरली यूज़ कर सकें और वहाँ पे उस पर्टिकुलर एरिया के अंदर उससे बेसिकली एक इकोनॉमी को जनरेट कर सकें। वहाँ पर बहुत सारे लोगों की बेसिकली आप कह सकते हो समुद्र वाला हिस्सा है, वहाँ पे ढेर सारे लोगों का लाइवलीहुड डिपेंडेंट होता है, यानी बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी वहाँ से चल रही है, वहीं से वो पैसा कमा रहे हैं, खा रहे हैं। तो ओवरऑल यहाँ पर ये हमारी इकोनॉमी के अंदर कॉन्ट्रीब्यूट कर रहा है, हमारी अर्थव्यवस्था में यहाँ पर आप कह सकते हो कि अपना एक हिस्सा प्रोवाइड करवा रहा है। तो इसी को हम लोग ब्लू इकोनॉमी बोलते हैं। इंडिया के अंदर में जो ये ब्लू इकोनॉमी है ना, यहाँ पर आप देखोगे काफ़ी सारी चीज़ें आ जाती हैं, जैसे कि शिपिंग हो गया, टूरिज़्म हो गया, टूरिज़्म भी यहाँ पर किया जाता है, फिशरीज़ यानी कि मछलियाँ पकड़ी जाती हैं, मछलियाँ पकड़कर बेचा गया, उससे भी यहाँ पर ढेर सारा पैसा जनरेट हुआ। तो बेसिकली ओवरऑल यहाँ पर हमारी इकोनॉमी के अंदर जो कॉन्ट्रीब्यूशन होता है उसको हम लोग ब्लू इकोनॉमी बोलते हैं। आपको पता होगा समुद्र से अंदर से, समुद्र के अंदर से ऑयल को निकालना, गैस को निकालना, तो ये भी कहीं ना कहीं इससे भी ढेर सारा रेवेन्यू जनरेट किया जाता है, तो ये भी हमारी ब्लू इकोनॉमी के अंदर काउंट करता है, ठीक है।
देखो आज के समय पर दुनिया भर का जो 80% जो व्यापार है ना वो समुद्र के माध्यम से ही होता है, जिसमें से 40% जो दुनिया भर की पॉपुलेशन है, देखोगे 40% के आसपास जो दुनिया भर की जनसंख्या है वो आज के समय पर कोस्टल एरियाज़ में रह रही है, यानी कि ऐसे स्टेट्स या ऐसे कंट्रीज़ या ऐसे आइलैंड जो कि बिल्कुल समुद्र के किनारे आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद में बोला गया 3 बिलियन से ज़्यादा जो लोग हैं ना वो आज के समय पर कहीं ना कहीं ओशंस के ऊपर डिपेंडेंट है, समुद्र के ऊपर डिपेंडेंट है। कितने लोग? 3 बिलियन लोग समुद्र के ऊपर कैसे डिपेंडेंट है, यानी कि उनकी जो रोज़ी रोटी है वो उसी समुद्र के माध्यम से चल रही है, अलग अलग वहाँ से काम कर कर वो अपनी रोज़ी रोटी को चला पाते हैं। तो ये सेक्टर इतना बड़ा सेक्टर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आ गई कि हाँ ब्लू इकोनॉमी क्या है। अब बात करते हैं इस ब्लू इकोनॉमी का इंपॉर्टेंस, इसका महत्व क्या है। सबसे पहला ट्रांसपोर्ट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इंडिया का मैंने बोला एक बहुत बड़ा बॉर्डर समुद्र के साथ में लगता है। कितना बड़ा बॉर्डर है वो? 7500 किलोमीटर का एक लंबा कोस्ट लाइन है, जहां पर आपको 9 कोस्टल अलग अलग स्टेट्स देखने को मिल जाते हैं। यहीं पर 12 मेजर और 200 माइनर बंदरगाह हम लोगों ने बना रखे हैं। तो ये इंडिया की ब्लू इकोनॉमी कहीं ना कहीं यहाँ पर आप कह सकते हो हमारे देश का जितना बड़ा बिजनेस है उसमें बहुत बड़ा योगदान देती है। तो ब्लू इकोनॉमी का योगदान हमारे जीडीपी के अंदर भी, हमारी इकोनॉमी के अंदर भी है, ठीक है। तो आप कह सकते हो ब्लू इकोनॉमी का पहला इंपॉर्टेंस क्या है, ट्रांसपोर्ट के माध्यम से हमारी इकोनॉमी के अंदर कंट्रीब्यूट करता है। दूसरा, यहाँ पर शिपिंग इंडस्ट्री जो है वो लगातार बढ़ती जा रही है, ठीक है ना। इंडिया जो है आज के समय पर एक हब बन चुका है जहाँ पर बहुत सारे जो जहाज़ हैं, बाहर के जहाज़ भी आते हैं, हम उनको रिपेयर करते हैं, उनका मेंटेनेंस करते हैं। तो यहाँ से भी ढेर सारी जो इकोनॉमी है वो हम लोग जनरेट करते हैं। उसके अलावा ऑफशोर एनर्जी प्रोडक्शन, यानी कि यहाँ पर हमारे पास में बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आपको देखने को मिलेंगी। यानी कि ऐसा होता है समुद्र के ऊपर आपको पता है विंड मिल्स लगा दिए जाते हैं। समुद्र के ऊपर यहाँ पर विंड मिल्स लगाने के बाद में उस जो हवा चल रही होती है ना, वहाँ से हम ढेर सारी इलेक्ट्रिसिटी को बनाते हैं। सोलर एनर्जी, आज के समय पर समुद्र के ऊपर सोलर पैनल्स बिछा दिए जाते हैं, वहाँ से एनर्जी को जनरेट किया जाता है। तो बेसिकली यहाँ पर समुद्र के ऊपर जिस प्रकार से हम काम करके बहुत सारी एनर्जी को जनरेट कर रहे हैं, उससे भी हम अपने देश के अंदर जो एनर्जी की ज़रूरतें बढ़ रही हैं वो पूरा कर सकते हैं। तो समुद्र अगेन यहाँ पर भी हमारे लिए एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन देने का काम करता है, ठीक है, बात क्लियर हो गई। फिर बात आती है एक्वाकल्चर की। अब काफ़ी सारे लोग यहाँ पर मछली पालते भी हैं, पकड़ते भी हैं और उनको बेचते हैं, और इससे यहाँ पर काफ़ी सारे लोगों की जो फूड सिक्योरिटी है, यानी कि ढेर सारे लोग यहाँ पर इसको खाना पसंद करते हैं तो उनको खाना मिलता है, और जो लोग यहाँ पर पकड़ कर बेच रहे हैं उनको यहाँ पर पैसा मिल जाता है। तो इस प्रकार से भी यहाँ पर ये एक इंपॉर्टेंट रोल को प्ले करता है। तो ब्लू इकोनॉमी का इंपॉर्टेंस आपको समझ में आ गया। अब ब्लू इकोनॉमी के अंदर ओवरऑल चैलेंजेस क्या क्या हैं, परेशानियाँ क्या क्या हैं, वो यहाँ पर राइटर ने मेंशन करी हैं। आओ इसको समझते हैं। पहला चैलेंज आता है लैक ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर। दिक्कत ये कि हमारे पास में पोर्ट्स की कमियां हैं। हालांकि यहाँ पे कुछ पोर्ट्स हैं, मैंने बोला 12 बड़े पोर्ट्स हैं, 200 छोटे पोर्ट्स हैं, लेकिन जब दुनिया भर की कंट्रीज से आप कंपैरिजन करोगे तो हमारे पास में बहुत कम पोर्ट्स आपको नजर आएंगे।
पोर्ट्स हो गए, एयरपोर्ट्स हो गए, बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे पास में कम है, इसको इंप्रूव करने की आवश्यकता है, ऐसा राइटर ने मेंशन किया। दूसरा पॉइंट राइटर बोलते हैं ओवर फिशिंग के बारे में। ओवर फिशिंग भारत के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज बनता जा रहा है। हम लोग क्या कर रहे हैं, लगातार मछलियाँ पकड़ रहे हैं और मछलियाँ एक बड़े लेवल पर पकड़ी जा रही हैं, जिससे यहाँ पे मछलियाँ ख़त्म होती चली जा रही हैं और फिर उसके लिए थोड़ा सा और गहराई में जाना पड़ रहा है, आगे आगे बढ़ना पड़ रहा है मछुआरों को। ये प्रॉब्लम्स यहाँ पर आ रही हैं, इससे हमारी आने वाले समय पर फिशिंग इंडस्ट्री के ऊपर एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता हुआ नजर आएगा। एक और बहुत बड़ा चैलेंज है वो है मैरीन पोल्यूशन, यानी कि समुद्र के अंदर जितना भी पोल्यूशन हो रहा है, है ना, जो आप प्रदूषण देख सकते हो पानी में, जैसे कि ऑयल स्पिल हो गया, कभी-कभी जहाज़ जो होता है इससे तेल निकलना स्टार्ट हो जाता है, बहुत ज़्यादा तेल जो है समुद्र के अंदर फैल जाता है। प्लास्टिक वेस्ट आज के समय पर बढ़ रहा है, इंडस्ट्री से जो गंदगी निकल रही है वो सब समुद्र के अंदर जा रही है। तो ये मैरीन पोल्यूशन कहीं ना कहीं हमारे ब्लू इकोनॉमी को इम्पैक्ट पड़ेगा। एक ब्लू इकोनॉमी को कैसे इम्पैक्ट पड़ेगा, यहाँ के अगर जानवर मर जाएंगे, है ना, यहाँ पे इतना रिसोर्सेज आपको मिलेंगे नहीं, तो आप उसका कोई फ़ायदा नहीं उठा पाओगे। तो ये भी यहाँ पर एक बहुत बड़ा चैलेंज है। फिर एक चैलेंज आता है क्लाइमेट चेंज का। क्लाइमेट चेंज यानी कि लगातार गर्मी बढ़ना, टेम्परेचर बढ़ने की वजह से आपको पता है बर्फ़ जो है हमारे ग्लेशियर्स वो पिघल रहे हैं। अब ग्लेशियर्स पिघलेंगे वो सारा पानी कहाँ जाएगा, ओवरऑल समुद्र के अंदर ही तो जाएगा। तो इससे क्या होगा, जो सी का लेवल है, समुद्र का स्तर जो है वो बढ़ता जा रहा है दुनिया भर का। और आप देखोगे इससे कहीं ना कहीं एक बहुत नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा हमारी ब्लू इकोनॉमी के ऊपर, खासकर जो कोस्टल स्टेट्स हैं जैसे मुंबई और बाकी सारे कोस्टल स्टेट्स आपको देखने को मिलेंगे, समुद्र के किनारे ये सब डूब जाएंगे, क्योंकि समुद्र का स्तर बढ़ता रहेगा तो ये कोस्टल स्टेट्स डूब जाएंगे। अब ये डूब जाएंगे तो इकोनॉमी किस बात की बची है, क्योंकि यहीं पर तो पोर्ट्स वगैरह, यहीं से तो रेवेन्यू का जनरेशन हो रहा है। तो समुद्र का स्तर जो है वो बढ़ता जा रहा है, उसके पीछे का रीज़न है क्लाइमेट चेंज। ये भी हमारे लिए एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। बाकी एक प्रॉब्लम आती है इंडिया और श्रीलंका के फिशिंग कॉन्फ्लिक्ट के बारे में, यानी कि आपको पता होगा भारत और श्रीलंका के बीच में मछुआरों को लेकर एक काफ़ी विवाद रहता है। इंडिया के मछुआरे श्रीलंकन टेरिटरी में घुस जाते हैं, श्रीलंका के इंडिया में आ जाते हैं, हम उनको पकड़ लेते हैं, वो हमारे मछुआरों को पकड़ लेते हैं। तो ये कॉन्फ्लिक्ट जो है लंबे समय से चल रहा है पाक बे के अंदर में, क्योंकि वहाँ पर क्लियरली कोई जो बॉर्डर है ना वो डिफाइन नहीं है, ये बात यहाँ पे बताई गई है। तो एक चैलेंज ये भी है, इसको इसकी वजह से भी हमारी जो ब्लू इकोनॉमी है वो अफेक्ट होती है, इसको भी हमें यहाँ पर क्लियर करना पड़ेगा। तो ये हैं सारे के सारे चैलेंजेस। I hope आपको यहाँ पर एक क्लैरिटी मिल चुकी होगी। बाकी हमारी सरकार ने कई सारे इनिशिएटिव्स उठाए हैं ब्लू इकोनॉमी को प्रमोट करने के लिए, जैसे डीप ओशन मिशन को चलाया गया है, है ना। उसके बाद में यहाँ पर इंडिया और नॉर्वे दोनों मिलकर ब्लू इकोनॉमी को प्रमोट करने का काम कर रहे हैं। सागरमाला प्रोजेक्ट हो गया, ओ स्मार्ट हो गया, integrated coastal zone management, national fisheries policy, NavIC, ये सारे के सारे यहाँ पर आपको अलग अलग इनिशिएटिव देखने को मिलेंगे जो कि सरकार ने स्टार्ट किए हैं ब्लू इकोनॉमीज़ को प्रमोट करने के लिए। ठीक है, बात क्लियर हो गई। तो अब आप एक अच्छा सा आंसर लिख सकते हो। लिखने के बाद में फटाफट आपको यहाँ पर टेलीग्राम पर सबमिट करना है, ठीक है ना। चलो आगे आते हैं नेक्स्ट Editorial की तरफ। मज़ा आ गया ना, ये एक बहुत अच्छा आर्टिकल था, मतलब काम की चीज़ है यार, इसको बिल्कुल स्किप नहीं करना था। तो इस चक्कर में मैंने यहाँ पर जानबूझ के जो है इसको अलग पेपर से उठाया और आपके साथ में डिस्कशन किया हुआ है। चलो आगे आते हैं।
नाउ यहाँ पे जो अगला Editorial आपको देखने को मिलेगा राकेश कुमार गोस्वामी ने लिखा है। तो ये बात करते हैं towards making India an uplinking hub. इनका कहना यहाँ पर यह है कि देखो आज से कई साल पहले की बात है, जो इंडियन के ब्रॉडकास्टर्स हैं, यानी कि यहाँ पर आप देखोगे इंडिया के अंदर जो टेलीविज़न वगैरह है ना, वो बाहर के विदेशी कंट्रीज़ की मदद से चल पा रहा था। विदेशी कंट्रीज़ जो है ना वो हमें सैटेलाइट का एक्सेस देती थी, उनके माध्यम से हम यहाँ पर इन टीवी चैनल्स को चला पाते थे। बट आज के समय पर इंडिया यहाँ पर टेलीपोर्ट्स को बना चुका है अपने खुद पर, और वो जो कहीं ना कहीं टेलीपोर्ट्स बनाए गए ना, तो इससे बाहर की जो कंट्रीज़ है वो हमारे ऊपर डिपेंडेंट होती जा रही हैं, बाहर की कंट्रीज़ अब हमें चुन रही हैं। तो ये कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा डेवलपमेंट देखने को मिलेगा टीवी सेक्टर के अंदर में, टेलीविज़न सेक्टर में। ये बात यहाँ पर राइटर मेंशन करते हैं। एक एक करके सारे पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। राइटर ने यहाँ पर मेंशन किया कि देखो पिछले दो सालों के अंदर, पिछले दो सालों में बहुत बड़े डेवलपमेंट्स हुए हैं। सबसे पहले डेवलपमेंट क्या है, तो सबसे पहले डेवलपमेंट है हमारा जो basically cable television network rule है ना 1994 वाले, इसके अंदर हमने चेंजेस कर दिए हैं। ये 1994 के रूल्स एंड रेगुलेशन थे टेलीविजन नेटवर्क को लेकर, हमने इसके अंदर बदलाव कर दिए और बदलाव करने के बाद में कुछ अमेंडमेंट वगैरह हमने पास कर दिया है। ठीक है, ये बात यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। फिर साल 2022 में क्या होता है, यानी पिछले साल की बात है, जो हमारी यूनियन कैबिनेट है इन्होंने कुछ गाइडलाइंस जारी कर दी हैं किस चीज़ के बारे में, जो टीवी चैनल्स की अपलिंकिंग और डाउनलिंकिंग होती है ना, इसके बारे में कुछ गाइडलाइंस यहाँ पर जारी कर दी हैं। अब ये अपलिंकिंग डाउनलिंकिंग क्या है? अपलिंकिंग मतलब यहाँ पर क्या होता है कि देखो जो हम लोग बेसिकली अपलिंक का मतलब है कि जो हमारा ग्राउंड स्टेशन है, जो हमने अभी स्टेशन बना रखा है नीचे, इसका हम सैटेलाइट से कनेक्शन करके यहाँ पर टीवी चैनल्स को आगे जाके, मतलब टीवी चैनल्स को आगे दिखा सकें। डाउनलिंकिंग क्या होता है, सैटेलाइट से हम लोग यहाँ पर नीचे ग्राउंड कनेक्शंस के अंदर में जो रिसीवर्स होते हैं वहाँ पर कनेक्शन कर सकें। तो आप कह सकते हो सैटेलाइट से कनेक्शन के बारे में यहाँ पर चर्चा की जा रही है। तो जो सैटेलाइट के कनेक्शंस हैं ना, वो हम लोगों ने यहाँ पर आप कह सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिए हैं और उसको लेकर हमारी कैबिनेट ने 2022 में कुछ जो गाइडलाइंस हैं वो यहाँ पर जारी करी हैं, जिसकी मदद से बहुत ज़्यादा हम आगे ग्रो कर पाए। तो पिछले दो सालों के अंदर टीवी नेटवर्क के मामले में ये दो बड़े डेवलपमेंट्स हुए हैं। फिर उसके बाद में यहाँ पर राइटर ने मेंशन किया है कि लगभग आप कह सकते हो कि ऑलमोस्ट थ्री डिकेड्स, यानी कि तीस साल बाद आप यहाँ पर देख पाओगे, यानी कि वैसे तो अगर हम बात करें तो सितंबर 1959 की बात है, सितंबर 1959 के लगभग 30 साल बाद जो हमारी ब्रॉडकास्टिंग है ना, वो हमारी स्टेट के कंट्रोल में आती है, हमारी सरकार के कंट्रोल में आती है। इससे पहले 1990s की अगर मैं बात करूँ तो 1990s में जो केबल टेलीविज़न था ना इंडिया के अंदर में, वो यहाँ पर आपको इतना ज़्यादा बेहतर देखने को मिलता नहीं था, है ना। इसके बारे में ज़्यादा जानकारी थी नहीं सरकार को, बेसिकली यहाँ पर ज़्यादा इसके बारे में कुछ पता नहीं था। सरकार क्या कर रही थी, सरकार यहाँ पर जो फॉरेन सैटेलाइट्स हैं, बाहर की जो सैटेलाइट्स हैं, वहाँ से हम एक्सेस ले पा रहे थे, ठीक है ना। तो ये यहाँ पर कहीं ना कहीं बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन चुका था हमारे लिए। जो फॉरेन टेलीविज़न नेटवर्क्स हैं, बाहर के विदेशी कंट्रीज़ के टेलीविज़न नेटवर्क्स हैं, वो हमारे कल्चर के अंदर घुस चुके थे, उनके प्रोग्राम्स हमारे कल्चर में घुस चुके थे, हमारी संस्कृति में उनके प्रोग्राम्स यहाँ पर दिखाए जा रहे थे। देन यहाँ पर इसको रेगुलेट करने के लिए सरकार ने क्या किया, एक रूल्स एंड रेगुलेशन को जारी किया जिसका नाम था cable television network rules act two thousand sorry nineteen and ninety five.
ठीक है ना। तो बेसिकली यहाँ पर इस वाले रूल्स एंड रेगुलेशन को लेकर आया गया। लेकिन आप देखोगे कि 1995 में इसको लेकर तो आ गए, लेकिन इतना प्रॉपरली काम नहीं हुआ। ये साल 2000 था, साल 2000 बहुत इंपॉर्टेंट है। साल 2000 में क्या हुआ, पहला लाइसेंस हम लोगों ने दिया अपना टेलीपोर्ट बनाने के लिए। टेलीपोर्ट मतलब यहाँ पर एक अर्थ स्टेशन बनाने के लिए, एक अर्थ स्टेशन फैसिलिटी जहाँ पर जो टीवी सिग्नल्स हैं वो यहाँ पर सैटेलाइट से कनेक्शन कर सकते हैं और उसके बाद में यहाँ पर आप कह सकते हो आगे वो टीवी चैनल्स जो हैं अपने आगे जो आप जो भी यहाँ प्रोग्राम वगैरह है वो यहाँ पर दिखा सकते हैं। तो ये बात आपको देखने को मिलेगी कि साल 2000 में पहली बार जो लाइसेंस है वो सेटअप किया गया, पहली बार लाइसेंस यहाँ पर दिया गया था एक टेलीपोर्ट को बनाने के लिए। बात क्लियर हो गई। अब यहाँ पे आप देखोगे जो सैटेलाइट है ना, ये सैटेलाइट का जो इन्वेजन है हमारे देश में स्टार्ट हो चुका था नाइनटीन नाइन्टीज़ में, मैंने जैसा बताया, क्योंकि सैटेलाइट्स का रोल काफ़ी बढ़ चुका था। सैटेलाइट्स के माध्यम से ही हम लोग क्या करते हैं, एक सिग्नल का यूज़ करके जो टेलीविज़न से उनको यहाँ पे चला पाते हैं, चैनल्स को हम दिखा पाते हैं। जो इंडिया के अंदर कुछ लोग आपको देखने को मिलेंगे, इन्होंने क्या करा था, इन्होंने जो नॉन रेसिडेंट्स इंडियंस हैं यानी कि बाहर के विदेश वाले लोगों से साथ में कॉन्टैक्ट कर लिया था। जैसे हांगकांग, हांगकांग हमारे देश का पहला, यहाँ पे आप कह सकते हो कि हांगकांग बेसिकली एक ऐसा देश बना था जिसने हमारे देश में पहला प्राइवेट टेलीविज़न चैनल जो जी टी वी है ना वो लॉन्च किया था। तो हांगकांग के माध्यम से हम जी टी वी ले जी टी वी लेकर आए। फिर उसके माध्यम से आप देखो पाओगे कि कई सारे चैनल्स हम लोग अलग अलग देशों के माध्यम से लेकर आ पाए। फिर उसके बाद कुछ सालों में, आने वाले कुछ सालों के अंदर आप देखोगे ऐसी और सारे चैनल्स यहाँ पर लेकर आते रहे, लेकिन हांगकांग और सिंगापुर के माध्यम से। फिर रशिया भी आ गया यहाँ पर, हांगकांग, सिंगापुर, रशिया, ये सारे के सारे हम लोग को सस्ते दाम में अपने सैटेलाइट का यूज़ करने दे रहे थे और उस सैटेलाइट का इस्तेमाल करके हम अपने टीवी चैनल्स को चला रहे थे। लेकिन अब भारत ने क्या कर दिया था, भारत के अंदर में यहाँ पर अब अपलिंकिंग को अप्रूवल मिल चुका था। भारत ने अब यहाँ पर जो टेलीपोर्ट है इसको बनाने के लिए अप्रूवल दे दिया कि हम अपना खुद का स्टेशन बना सकते हैं, अर्थ स्टेशन, जहाँ पर टीवी सिग्नल्स का हम इस्तेमाल कर सकते हैं, टीवी सिग्नल्स को सैटेलाइट से लिंक कर कर इनको हम लोग दिखा सकते हैं। तो भारत के अंदर ये फैसिलिटीज़ अपने आप में अब आ चुकी हैं। तो ये चीज़ें इंडिया को काफ़ी ग्रो कर रही हैं। जो अब इंडियन ब्रॉडकास्टर्स हैं इनको यहाँ पर ये सारा का सारा अप्रूवल, ये सारी चीज़ें अलाउ कर दी गई हैं। जो हमारी ministry of information and broadcasting है, इन्होंने यहाँ पर क्या किया है, गाइडलाइंस जारी कर दी हैं इंडिया के लिए जुलाई 2020 के, सॉरी जुलाई साल 2000 में ही। और यहाँ पर यह बोल दिया था कि जो भी प्राइवेट ब्रॉडकास्टर्स हैं, जो प्राइवेट आपको टीवी चैनल्स की कंपनीज देखने को मिलेंगी, इनको परमिशन दे दिया गया था कि अपना खुद का स्टेशन बना सकते हैं और अपने स्टेशन को यहाँ पर सैटेलाइट से कनेक्ट कर सकते हैं, यानी भारत के सैटेलाइट से कनेक्ट कर सकते हैं और उस सैटेलाइट के कनेक्ट करने के बाद में टीवी चैनल्स अपने चला सकते हैं। तो पहला लाइसेंस जो दिया गया था वो टीवी टुडे नेटवर्क लिमिटेड को दिया गया था नवंबर साल 2000 के अंदर में, ऐसा आप लोग यहाँ पर देख पाओगे, ठीक है ना। पहला यहाँ पर किसको दिया गया, टीवी टुडे नेटवर्क को। फिर उसके बाद में इसने आप कह सकते हो कि पहला जो चैनल स्टार्ट होता है, एक हिंदी न्यूज़ चैनल जो स्टार्ट होता है वो था आज तक। आज तक जो है चैनल वो स्टार्ट हो जाता है इकतीस दिसंबर साल 2000 में। आज तक भारत का पहला प्राइवेट टेलीविज़न चैनल बनता है जिसने खुद का अर्थ स्टेशन बनाया और यहाँ पर अपने सैटेलाइट से वो सारी चीज़ें कनेक्ट करी और यहाँ पर उसको स्टार्ट कर दिया।
फिर उसके बाद में साल 2001 में इस प्रकार के कई सारे ब्रॉडकास्टर्स आ गए जिन्होंने अपने खुद के स्टेशंस बनाए और उन्होंने उसको सैटेलाइट से लिंक किया, क्योंकि भारत सरकार ने सैटेलाइट से लिंक करने की इजाज़त दे दी थी। तो यहाँ पर उन्होंने सैटेलाइट से लिंक कर करके अपने चैनल्स को एस्टेब्लिश करना स्टार्ट किया। तो कहने का पर्पज़ है, एक समय ऐसा था जब दुनिया भर के सैटेलाइट्स हम यूज़ करते थे, लेकिन आज का समय ऐसा है कि हम अपनी सैटेलाइट्स यूज़ कर रहे हैं और दुनिया भर की कंट्रीज़ इसमें दिलचस्पी दिखा रही हैं। दुनिया भर की कंट्रीज़ यहाँ पर चाहती हैं कि इंडिया का जो यहाँ पर ये फैसिलिटी है वो यहाँ पर वो यूज़ कर सकें, ठीक है ना। तो ये बात आई होप आपको ये क्लियर हो चुकी होगी, आई होप आपको यहाँ पर ये बात समझ में आ चुकी होगी। वही बात यहाँ पर इस पर्टिकुलर आर्टिकल में समझाई जा रही है कि किस प्रकार से यहाँ पर इंडिया ने टेलीविज़न सेक्टर में एक ग्रोथ को हासिल किया है, ठीक है। चलो नेक्स्ट पर्टिकुलर Editorial पर आते हैं। अगला जो Editorial है वो बेसिकली ग्रीन हाइड्रोजन को लेकर है, लेकिन ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में कल मैंने डिस्कशन किया था यार, मन नहीं करा डिस्कशन करने का, चलो अभी लास्ट में देखते हैं क्योंकि वीडियो ऑलरेडी काफ़ी लेंदी हो चुका है। एक और आर्टिकल पढ़ेंगे पहले तो यहाँ पर ये वाला, इसमें इंडिया और नेपाल के रिलेशंस के बारे में डिस्कशन किया गया है। तो इस Editorial को के वी रजन और साथ ही साथ में अतुल के ठाकुर साहब ने लिखा है। तो मैं डिस्कस करूंगा बिल्कुल टू द पॉइंट, यानी कि आपके एग्जामिनेशन के लिए। उसके अलावा कोई फालतू की बातें नहीं की जाएंगी, तो बस खाली जितनी बातें मैं आपको बता रहा हूँ उतना सुनना, आर्टिकल से कई गुना ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको यहाँ पर मेंशन करवा रहा हूँ। हुआ क्या, नेपाल इंडिया के रिलेशंस न्यूज़ में इसलिए आ चुके हैं क्योंकि नेपाल के अंदर में रिसेंटली एक नए प्राइम मिनिस्टर आए हैं जिनका नाम है पुष्प कमल दहल, जिनको प्रचंड के नाम से जाना जा जाता है। अब क्या हुआ, नेपाल के नए प्राइम मिनिस्टर बन चुके हैं प्रचंड। ये बोला जा रहा है कि ये जो प्रचंड है इनका जो सपोर्ट है वो बेसिकली के पी शर्मा ओली के साथ में है। के पी शर्मा ओली जो कि यहाँ पर आप कह सकते हो कि लगभग आज से कई साल पहले यहाँ पर नेपाल के प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे। उसके बाद में यहाँ पर जो बहादुर देउबा हैं ये प्राइम मिनिस्टर बने थे, फिर उसके बाद में अब प्रचंड बन चुके हैं। तो यहाँ पर जो देउबा है ना, इनके साथ में इंडिया के रिलेशंस काफ़ी अच्छे हो गए थे, लेकिन इनसे पहले जो केपी शर्मा ओली थे, केपी शर्मा ओली के समय पर भारत के रिलेशंस और नेपाल के रिलेशंस काफ़ी ख़राब हो गए थे, क्योंकि केपी शर्मा ओली का झुकाव चाइना की साइड में बहुत ज़्यादा था। फिर उसके बाद में यहाँ पर आप देख पाओगे अभी के समय पर जो प्रचंड आ चुके हैं ये भी यहाँ पर केपी शर्मा की आइडियोलॉजी वाले ही हैं, केपी शर्मा ओली के साथ के ही हैं। तो बेसिकली यहाँ पर इनके समय पर भी आने वाले समय पर, क्योंकि अभी नए प्राइम मिनिस्टर के पद पर आए हैं, तो ये जो प्रचंड है ये कहीं ना कहीं यहाँ पर इंडिया के और नेपाल के रिलेशंस को और ज़्यादा ख़राब कर सकते हैं, ऐसा यहाँ पर एक अनुमान लगाया जा रहा है। बात क्लियर हो गई। तो प्रचंड यहाँ पर एक नए प्राइम मिनिस्टर बनकर आए हैं और इनका भी झुकाव चाइना की साइड में ज़्यादातर देखने को मिलेगा। तो आने वाले समय पर इंडिया रिले और नेपाल के रिलेशंस के अंदर काफ़ी सारे डिस्प्यूट्स जो हैं वो नज़र आ सकते हैं, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। हालांकि कई सारे पहले से डिस्प्यूट्स हैं जो कि हम लोग रिजॉल्व कर रहे हैं, लेकिन और भी कई डिस्प्यूट्स हो सकते हैं। अब हम दोनों कंट्रीज़ के रिलेशंस के बारे में, इनके संबंध के बारे में डिस्कशन करेंगे। सबसे पहली बात, दोनों देशों के बीच में जो बेसिकली जो रिलेशन है उसमें ट्रेड और इकोनॉमी के बारे में चर्चा करेंगे, यानी कि जो इनकी अर्थव्यवस्था है वो कहाँ पर स्टैंड करती है। देखो, इंडिया जो है ना वो नेपाल का एक सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर है। इन दोनों देशों के बीच में साल 2019-20 बीच में लगभग सात बिलियन यूएस डॉलर्स का व्यापार हुआ था। इंडिया की जो कंपनीज़ हैं वो एक सबसे बड़ी इन्वेस्टर की तरह देखने को मिलती हैं, मतलब नेपाल के अंदर में कई सारी भारतीय कंपनी ने बड़ा बड़ा इन्वेस्टमेंट कर रखा है। फिर उसके बाद में हम लोग बात करेंगे एफडीआई की, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की। तो जो एफडीआई आपको देखने को मिलेगा नेपाल के अंदर में वो काफ़ी ज़्यादा इंडिया की साइड से ज़्यादा है, लगभग तैंतीस परसेंट से ज़्यादा एफडीआई नेपाल में इंडिया की साइड से ज़्यादा है। काफ़ी सारा इन्वेस्टमेंट पाँच सौ मिलियन डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट भारत ने नेपाल में कर रखा है। दोनों देशों के कनेक्टिविटी के बारे में बात करेंगे तो नेपाल बेसिकली एक लैंडलॉक कंट्री है, तीन साइड से यहाँ पर इंडिया से घिरा हुआ है और एक साइड में यहाँ पर चाइना आता है। लेकिन उसके बावजूद भी हम यहाँ पर नेपाल के साथ में रिलेशंस को ग्रो करने की कोशिश कर रहे हैं, नेपाल को और ज़्यादा रास्ता प्रोवाइड करवा रहे हैं। नेपाल का जो माउंट एवरेस्ट वाला रीजन है इसको हम लिंक कर रहे हैं इंडियन ओशन से, वो कोशिश कर रहे हैं, तो इंडिया इसको यहाँ पर एक रास्ता देने की कोशिश कर रहा है। उसके साथ साथ इंडिया और नेपाल दोनों मिलकर यहाँ पर कई सारे कनेक्टिविटी प्रोग्राम्स को यहाँ पर चलाते हैं। इस चक्कर में दोनों के कंट्रीज़ के बीच में आप देखोगे कई बार पीपल टू पीपल रिलेशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे देखने को मिलेंगे। लेकिन केपी शर्मा ओली के समय पर इंडिया नेपाल के अंदर में पीपल टू पीपल रिलेशंस भी ख़राब हो गए थे। अब दोनों कंट्रीज़ के डिफेंस कोऑपरेशन के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे। जैसे यहाँ पर पूछा जा सकता है कि देखो इंडिया नेपाल के बीच में कौन कौन से अभ्यास होते हैं, वो यहाँ पर पूछा जा सकता है। कौन सा अभ्यास होता है अभी मैं आपको समझाऊंगा, लेकिन उससे पहले एक बात और ध्यान रखना, नेपाल की आर्मी से यहाँ पर नेपाल की जो आर्मी है ना उनको बहुत बड़ा सपोर्ट इंडिया की साइड से मिलता है, बहुत बड़ा असिस्टेंस इंडिया की साइड से मिलता है। उनको कई सारे हथियार, कई सारी अलग अलग प्रकार की ट्रेनिंग जो है वो इंडिया प्रोवाइड करवाता है। इवन भारत के अंदर में जो गोरखा रेजिमेंट है, हमारे इंडियन आर्मी का जो गोरखा यूनिट आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर भी हम लोग नेपाल की साइड से कई सारे लोगों को रिक्रूट करते हैं, यहाँ पर इनको लिया जाता है, इनकी भर्ती की जाती है गोरखा रेजिमेंट में। इंडिया जो है साल 2011 से ही लगातार नेपाल के साथ में एक अभ्यास को कंडक्ट कर रहा है। एक अभ्यास किया जाता है, एक मिलिट्री एक्सरसाइज है जिसको हम लोग बोलते हैं सूर्य किरण। ध्यान रखना, ये सवाल बन सकता है प्रीलिम्स में। सूर्य किरण अभ्यास कौन कौन से देशों के बीच में होता है? तो इंडिया नेपाल के बीच में होता है। बाकी नेपाल बेसिकली एक ऐसे लोकेशन पर स्थित है जहाँ पर सबसे ज़्यादा भूकंप, उसके बाद में बाढ़ वगैरह आते रहते हैं। तो यहाँ पर इंडिया हमेशा नेपाल को सपोर्ट प्रोवाइड करवाता रहा है, पहले भी करवाता रहा है और आगे भी यहाँ पर करवाएगा, ये यहाँ पे बात देखने को मिलेगी। बाकी दोनों देशों के बीच में कुछ मल्टीलेटरल पार्टनरशिप देखने को मिल जाती हैं, यानी कि यहाँ पर ये दोनों देश मिलकर कुछ जो इंटरनेशनल लेवल पर ग्रुप्स हैं ना उनके बीच में अपने आप को मतलब उनका हिस्सा है बेसिकली हम कहें तो। जैसे आप देखोगे एक ग्रुप है B B I N, Bangladesh Bhutan India Nepal, इसका यहाँ पर हिस्सा आपको इंडिया भी देखने को मिलेगा, नेपाल भी देखने को मिलेगा। उसके बाद बिम्स्टेक जो ग्रुप है, Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical economic cooperation, इसका हिस्सा भी इंडिया नेपाल दोनों ही है। देन नॉन अलाइन मूवमेंट के अंदर दोनों साथ में थे, फिर सार्क के अंदर भी दोनों का कोऑपरेशन साथ में देखने को मिलता है। तो दोनों यहाँ पर आप कह सकते हो कि इन सभी ग्रुप्स का हिस्सा हैं। तो कहोगे रिलेशन तो अच्छे चल रहे हैं, ठीक है, लेकिन अब यहाँ पर इनके रिलेशंस में कुछ चैलेंजेस भी आ जाते हैं, कुछ परेशानी आ जाती हैं। सबसे पहला चैलेंज है टेरिटोरियल डिस्प्यूट, यानी कि जो बॉर्डर्स है ना उसको लेकर एक विवाद हो गया था इंडिया नेपाल के बीच में। वो विवाद क्या था मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूँ।
यहाँ पर आप लोग एक पर्टिकुलर मैप देख पा रहे होंगे। इस मैप में यहाँ पर ये नेपाल है, इधर आपको नीचे इंडिया देखने को मिलेगा। ये बेसिकली जो मैप दिखा रहा हूँ ये यहाँ पर एक ओरिजिनल वर्जन है, ठीक है ना, सॉरी ओरिजिनल वर्जन नहीं है, ओरिजिनल वर्जन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा ये वाला। एक सेकेंड मैं इसको जूम कर देता हूँ। ये नेपाल का बेसिकली ओरिजिनल वर्जन है। ये नेपाल का ओरिजिनल वर्जन में क्या है कि यहाँ तक नेपाल बस खाली सीमित है। इसके बाद जो ये रीजन जो आपको दिख रहा है ना, जहाँ पर मैं कलर कर रहा हूँ, ये इंडिया के अंदर में आता है, इंडिया के उत्तराखंड में है ये। कौन कौन सा? लिम्पियाधुरा, लिपुलेख, काला पानी। तो ये तीन रीजन जो है ना ये इंडिया के अंदर में आते हैं, जो कि पित्तौड़गढ़ के नाम से जाना जाता है। लेकिन होता यहाँ पर यह कि नेपाल कहता है कि यह मेरा हिस्सा है, और केपी शर्मा ओली के समय पर क्या हुआ है, नेपाल ने अपना एक नया मैप को यहाँ पे लॉन्च किया और उस मैप के अंदर ये रीजन अपने मैप के अंदर दिखा दिया था। इस वजह से यहाँ पे जो रिलेशन है वो काफ़ी ख़राब हो गए थे, ठीक है ना। तो ध्यान रखना है, टेरिटोरियल डिस्प्यूट आपसे पूछा जाए इंडिया और नेपाल के बीच में जो टेरिटरी को लेकर जो विवाद है वो कौन कौन सी टेरिटरी को लेकर है, तो ध्यान रखना लिम्पियाधुरा, लिपुलेख, काला पानी को लेकर विवाद रहता है दोनों देशों के बीच में। बात क्लियर हो गई, आगे आते हैं। दूसरा यहाँ पे जो चैलेंज आता है दोनों के रिलेशंस के बीच में वो है चाइना का इंटरवेंशन। चाइना लगातार यहाँ पर नेपाल के अंदर इन्वेस्टमेंट करता जा रहा है और नेपाल का सपोर्ट, नेपाल का इन्फ्लुएंस भी चाइना की तरफ बढ़ता जा रहा है, ठीक है ना। तो चाइना यहाँ पर बेसिकली नेपाल को एक इंपॉर्टेंट कंट्री की तरह देख रहा है, इसको बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का हिस्सा बनाया जा सके, है ना। तो बेसिकली यहाँ पर और अगर नेपाल के अंदर में कोई प्रधानमंत्री ऐसा आता है जो कि चाइना के प्रति थोड़ा ज़्यादा झुकाव रखता है तो इंडिया के लिए कंसर्न बनेगा, क्योंकि चाइना नेपाल में पैर पसारता हुआ नजर आएगा, जो कि अगेन फिर इनडायरेक्टली भारत के साथ में बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट वहाँ पर भी देखने को मिल सकते हैं। तो ये बात यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी एज अ चैलेंज, ठीक है। बाकी यहाँ पर दो Editorial और हैं, जैसे एक यहाँ पर है ग्रीन हाइड्रोजन को लेकर और बिल्कुल सिमिलर Editorial हमारा टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट पर है, वो भी ग्रीन हाइड्रोजन को लेकर ही है। और ये ग्रीन हाइड्रोजन का टॉपिक मैंने कल आपको वैसे एक्सप्लेन कर रखा है, डोंट वरी। देखो यहाँ पर क्या है ना, वीडियो थोड़ा सा लेंथी हो चुका है यार, टाइम भी बहुत ज़्यादा हो चुका है, तो मुझे वीडियो अपलोड करना पड़ेगा, है ना। आठ चालीस से ज़्यादा हो चुका है रिकॉर्ड करते करते, तो मुझे वीडियो यहाँ पर अपलोड करना है। तो इस चक्कर में तो क्या आप डिस्कस नहीं करोगे? कोई बात नहीं। देखो कल वाले वीडियो में, कल वाले वीडियो में पहला ही आर्टिकल मैंने यहाँ पर इसके बारे में डिस्कस किया है। यहाँ पे आपको मैंने इस चीज़ के बारे में बताया है, ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में, आपको वहाँ पे समझ में आता है, कोई बात नहीं, कल मैं आर्टिकल दोबारा डिस्कस करूँगा, ठीक है। ये जो Editorial है ये आपके साथ में कल डिस्कस कर लिया जाएगा, क्योंकि सैटरडे में एडिटोरियल्स ऑलरेडी कम आते हैं, तो मैं आपको कल यहाँ पर इसके बारे में समझाऊंगा, एक बार और क्लैरिटी मिल जाएगी। वैसे कल मैंने एक्सप्लेन किया था, ठीक है, तो कल वाला वीडियो आप ओपन करोगे, ज़्यादा दूर नहीं है, कल वाला वीडियो आप ओपन करोगे तो आपको इसका कॉन्टेंट मिल जाएगा, ठीक है। बाकी यहाँ पर थोड़ा स्पोर्ट्स सेक्शन भी देखते हैं। आज थोड़ा स्पोर्ट्स सेक्शन इंपॉर्टेंट सा है। स्पोर्ट्स सेक्शन के अंदर में, अबे यार क्या हो रहा है, देर पे देर होती जा रही है, लेकिन यार देखो कोशिश रहती है, आप लोग बुरा ना मानना, <laughs> देर पे देर होती तो रहती है, लेकिन मेरी कोशिश ये होती है कि कुछ भी छूटे ना, जो इंपॉर्टेंट है वो सब कवर कर लिया जाए।
तो स्पोर्ट्स सेक्शन में आज कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। पहला आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा, प्रणेश। प्रणेश यहाँ पर जो यहाँ पे लड़का आपको देखने को मिलेगा, इन्होंने रिल्टन कप को जीता है। रिल्टन कप को जीत कर ये इंडिया के सेवेंटी नाइन्थ ग्रैंड मास्टर बन चुके हैं। सेवेंटी नाइन ग्रैंड मास्टर। आपसे पूछा जा सकता है रिल्टन कप, तो रिल्टन कप बेसिकली कौन से खेल के लिए दिया जाता है? चेस के लिए। तो चेस के अंदर में यहाँ पर रिल्टन कप इन्होंने जीता है और इंडिया के सेवेंटी नाइन्थ ग्रैंड मास्टर ये बनकर आए हैं। तो रिल्टन कप क्या है, ध्यान रखना। दूसरा जो इंपॉर्टेंट स्पोर्ट्स आर्टिकल है वो यहाँ पर यह है, जो कि इंडिया की हॉकी को लेकर बात करता है। तो हॉकी वर्ल्ड कप स्टार्ट होने वाला है और हॉकी का वर्ल्ड कप जो स्टार्ट होगा ना, ये बेसिकली ओडिशा के अंदर होगा। ओडिशा के अंदर में अभी आपको पता है कल ही क्या किया गया, एक दुनिया का सबसे बड़ा जो स्टेडियम है उस स्टेडियम का उद्घाटन किया गया है। हॉकी स्टेडियम की बात कर रहा हूँ मैं। तो ये आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो हॉकी वर्ल्ड कप यहाँ पर स्टार्ट होने वाला है और जो यहाँ पर ओडिशा के चीफ मिनिस्टर हैं, अब ओडिशा के ऊपर इतना जोर क्यों दिया जा रहा है? देखो पहली बात तो ओडिशा के अंदर ये हॉकी का वर्ल्ड कप होगा, दूसरी बात यहाँ पर ओडिशा इसका स्पॉन्सर भी है। तो इस वजह से जो वहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं नवीन पटनायक साहब, इन्होंने यहाँ पर टीम को चीयर्स किया और साथ ही साथ में उन्होंने बोला है कि अगर इंडिया इस वर्ल्ड कप को जीतता है तो एक एक करोड़ रुपए यहाँ पर हर एक प्लेयर को दिया जाएगा, ठीक है ना। तो ये बात यहाँ पर बेसिकली निकल कर आती है। इंडिया आखिरी बार कब वर्ल्ड कप जीता था? तो ध्यान रखना हॉकी का वर्ल्ड कप आखिरी बार भारत 1975 में जीता था कुआलालंपुर के अंदर में। तो वो बेसिकली यहाँ पर इसके बराबर वाले आर्टिकल में बातें बताई गई हैं, ठीक है ना। ये आर्टिकल आपने The Hindu में देखा था ना। तो हॉकी वर्ल्ड कप जो आखिरी बार इंडिया ने जीता था वो कुआलालंपुर में जीता था और ये 1975 में जीता गया था। तो इस वजह से यहाँ पर ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब की बार वर्ल्ड कप यहाँ पर जीतना थोड़ा बनता है और इसी वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ आर्टिकल भी आपको चर्चा में देखने को मिलेगा। बात क्लियर हो गई। देन ध्यान रखना अब की बार जो ये वर्ल्ड कप हो रहा है हॉकी वर्ल्ड कप 2023 का, इसका होस्ट कंट्री कौन है? होस्ट कंट्री इंडिया है। कौन से शहर में हो रहा है? भुवनेश्वर के अंदर में हो रहा है। फिर उसके बाद में डेट क्या है? 13 से 29 जनवरी तक चलेगा। इसमें 16 टीम्स हैं, अलग अलग 5 फेडरेशन से, कॉन्फेडरेशन से निकल कर आई हैं। देन उसके बाद में वेन्यू क्या है? तो ओडिशा के अंदर में जो Kalinga stadium, Birsa Munda international hockey stadium है, जो दुनिया का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम है, वहाँ पर यहाँ पर ये हॉकी वर्ल्ड कप चलेगा। 2018 में लास्ट वर्ल्ड कप हुआ था और 2026 में अगला होगा, अभी 2023 में चल रहा है। और आखिरी वर्ल्ड कप भारत ने कब जीता था वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। बात क्लियर हो गई। नाउ ये था हमारा आज का पूरा का पूरा सेशन और पूरा का पूरा डिस्कशन। तो आई होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी। फटाफट प्रीलिम्स का क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पे आपसे पूछा गया था अनेकांतवाद, तो बेसिकली यहाँ पर ये कौन से रिलीजन की थ्योरी देखने को मिलती है? तो यहाँ पर इसका सही उत्तर है option number B, Jainism. Jainism की आपको ये थ्योरी देखने को मिलेगी। नाउ मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।